नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel target civil services में। और देखिए, आज हम जनवरी से लेकर मई 2024 तक जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर होंगे मध्यप्रदेश डेली करंट अफेयर से रिलेटेड, तो उन पर डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर लास्ट तक ध्यान से देखिएगा और इसकी पीडीएफ देखिए आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगी। Telegram Channel की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। तो वहाँ से आप Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो और वहाँ पर मंथली पीडीएफ जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल की अपलोड है, तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। बीसीसीआई अखिल भारतीय महिला अंडर 23 ट्रॉफी टी20 टूर्नामेंट 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये हमारे मध्यप्रदेश ने जीता है। किसको हराकर? दिल्ली को हराकर। और इसमें कैप्टन कौन थी? सौम्या तिवारी थी। सौम्या तिवारी को एकलव्य पुरस्कार 2022 से भी सम्मानित किया गया है। और देखिए रणजी ट्रॉफी 2022 किसके द्वारा जीती गई थी? तो ये भी हमारे मध्यप्रदेश के द्वारा जीती गई थी। किसको हराकर? मुंबई को हराकर, ठीक है। मुंबई को हराकर रणजी ट्रॉफी 2022 जीती गई थी। इसमें आदित्य श्रीवास्तव हमारे मध्यप्रदेश क्रिकेट टीम के कैप्टन थे। चंद्रकांत पंडित जी जो थे वो हमारे मध्यप्रदेश क्रिकेट टीम के कोच थे। हाल ही में सैंड मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने किस शहर में मध्यप्रदेश औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड का सेंटर स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये उज्जैन में, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ आप देख सकते हो मध्यप्रदेश औद्योगिक विकास केंद्र का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये भोपाल में है। इसकी स्थापना 13 सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी। मध्यप्रदेश उद्योग निगम की स्थापना उन्नीस सौ उनसत्तर में हुई थी, ठीक है। और मध्यप्रदेश वित्त निगम की स्थापना 1955 में हुई थी। और मध्यप्रदेश लघु उद्योग निगम की स्थापना 1961 में हुई थी, ठीक है। लघु यानी छोटा, तो इसकी स्थापना पहले हो जाएगी। इसके बाद मध्यप्रदेश औद्योगिक विकास केंद्र की स्थापना होगी 1965 में। और मध्यप्रदेश उद्योग निगम की स्थापना कब होगी? तो ये 69 में होगी। और देखिए अभी हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने मेडटेक मित्र पहल की शुरुआत कब की है? तो ये 25 दिसंबर 2023 से की है, ठीक है। और आप सभी को पता है कि 25 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? तो ये सुशासन दिवस भी मनाया जाता है। अच्छा, 23 सितंबर 2018 को कौन से योजना की शुरुआत हुई थी? तो ये आयुष्मान भारत योजना की शुरुआत हुई थी, ठीक है। आयुष्मान भारत योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो ये 23 सितंबर 2018 को हुई थी। और मिशन इंद्रधनुष जो कि टीकाकरण से संबंधित है, तो इसकी शुरुआत 25 दिसंबर 2014 को की गई थी। और राष्ट्रीय बाल स्वच्छता मिशन की शुरुआत कब की गई थी? तो ये 14 नवंबर 2014 को की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 1 जनवरी 2024 को इसरो के द्वारा किस प्रक्षेपण यान से एक्सपोसैट को प्रक्षेपित किया गया है? तो ये P S L V C fifty eight से, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर डी। अच्छा, P S L V C fifty seven से किसे प्रक्षेपित किया गया है? तो ये आदित्य एल वन, इसको, ठीक है, ये गगनयान को प्रक्षेपित किया गया है P S L V C fifty seven से और फिफ्टी एट से तो ये एक्सपो सेट को। और देखिए यहाँ पर एल की फुल फॉर्म भी कभी कभी पूछ ली जाती है, तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, एल की जो आदित्य एल वन भेजा गया है, तो यहाँ पर एल की फुल फॉर्म क्या है, तो ये लैंगराज है, ठीक है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम आज के करंट अफेयर। तो आज के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन है हमारा, देखिए अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में मोटे अनाजों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए किस योजना की शुरुआत की जाएगी? तो ये रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की जाएगी, अभी घोषणा हुई है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। हमारे मध्य प्रदेश में मोटे अनाज को बढ़ावा देने के लिए श्री रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की जाएगी। और देखिए बात आती है यहाँ पर मोटे अनाज की, तो मोटे अनाज के संरक्षण के लिए आप कृषक लहरी बाई को तो जानते ही होंगे। कृषक लहरी बाई का संबंध किस जिले से है? तो ये डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट से है, ठीक है। और 12 सितंबर 2023 को राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने एक कार्यक्रम में कृषक लहरी बाई को श्री अन्न प्रजातियों के संरक्षण और संवर्धन के लिए पादप जीनोम संरक्षक किसान सम्मान प्रदान किया था, ठीक है। तो पादप जीनोम संरक्षक किसान सम्मान 2021-22 किसे प्रदान किया गया है? तो ये कृषक लहरी बाई को, लहरी बाई को। लहरी बाई का संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो इनका संबंध डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट से है। और ये किस जनजाति से बिलोंग करती है? तो बैगा जनजाति से आती है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा लहरी बाई का नाम। और ये मिलेट बैंक की ब्रांड एम्बेसडर भी है, ठीक है। अच्छा, मिलेट मेले का आयोजन कहाँ पर किया गया था 2023 में? तो ये ग्वालियर में किया गया था। देखिए लहरी बाई के कार्य की जो सराहना है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी प्रसिद्ध रेडियो प्रोग्राम जो है मन की बात, तो इसमें कर चुके हैं ये। तो लहरी बाई डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट से है, बैगा जनजाति से आती है। और मिलेट्स मेले का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो ये ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में किया गया था। और मिलेट्स जो अनाज है यानी मोटे अनाजों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए किस योजना की शुरुआत की जाएगी? तो ये रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की जाएगी। बात करें हम यहाँ पर मध्य प्रदेश मिलेट मिशन योजना की, ठीक है। तो देखिए मध्य प्रदेश मिलेट मिशन योजना की शुरुआत कब की गई थी? ये ग्यारह अप्रैल, ग्यारह अप्रैल दो हज़ार तेईस से की गई थी, ठीक है। मध्य प्रदेश में मिलेट मिशन योजना की शुरुआत जो है वो 11 अप्रैल 2023 से की गई थी। और इसका उद्देश्य क्या है? तो किसानों को मोटे अनाजों की बुआई के लिए प्रोत्साहन करना। तो देखिए जो मध्य प्रदेश मिलेट्स मिशन योजना है तो इसका जो उद्देश्य है वो किसानों को मोटे अनाजों की बुआई के लिए प्रोत्साहन करना है। अच्छा, इस योजना का जो क्रियान्वयन है वो किसके द्वारा किया जाता है? तो ये आ, किसान कल्याण तथा कृषि विकास के माध्यम से किया जाता है, ठीक है। किसका? मध्य प्रदेश मिलेट मिशन योजना का। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। किस विभाग के द्वारा इसका क्रियान्वयन किया जाता है? तो किसान कल्याण तथा कृषि विभाग के द्वारा इसका संचालन किया जाता है। और देखिए इस योजना की अवधि दो वर्ष की है, ठीक है। मध्य प्रदेश मिलेट मिशन योजना की अवधि दो वर्ष की है, याद रखिएगा। कब से कब तक? 2023 से लेकर 2025 तक होंगी। अभी हाल ही में किस जिले को एक जिला एक उत्पाद में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए प्रथम राष्ट्रीय ओडीओपी, ओडीओपी का ओडीओपी का फुल फॉर्म क्या होती है? वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। पुरस्कारों में स्पेशल मेंशन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है तो ये बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट को। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट को स्पेशल मेंशन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। और ये किससे रिलेटेड है? ओडीओपी पुरस्कार है ये, ठीक है, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है। और बुरहानपुर बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट कौन सा है? तो ये केला है। महाराष्ट्र की पहली महिला डीजीपी किसे बनाया गया है? तो ये रश्मि शुक्ला को बनाया गया है, ठीक है। नीना सिंह आई सीआईएसएफ की पहली महिला महानिदेशक है। डॉक्टर अक्षता कृष्णमूर्ति जो है ये मंगल ग्रह पर अपना रोवर संचालित करने वाली पहली भारतीय मूल की महिला है। और वीरा राणा हमारे मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव है और दूसरी महिला मुख्य सचिव मध्य प्रदेश की। तो हाल ही में देश के पहले हेल्दी और हाइजेनिक फूड स्ट्रीट प्रसादम का लोकार्पण कहाँ पर किया गया है? तो ये महाकालेश्वर मंदिर उज्जैन में किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अभी हाल ही में देश के पहले हेल्दी और हाइजेनिक फूड स्ट्रीट प्रसादम का लोकार्पण किया गया है उज्जैन में। और देखिए देश का पहला यूनिटी मॉल भी कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो वो उज्जैन में बनाया जा रहा है। कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ है? खजुराहो में। खजुराहो छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में है। खजराना गणेश मंदिर कहाँ पर है? तो ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट में है। और भोजपुर मंदिर कहाँ पर है? तो ये रायसेन डिस्ट्रिक्ट में है। और मध्य प्रदेश की पहली ऑर्थोबायोलॉजी लैब कहाँ पर बनाई जाएगी? तो ये भोपाल में बनाई जाएगी। हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये अरविंद पनगड़िया को नियुक्त किया गया है और ये नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष भी है। और सोलहवें वित्त आयोग का सचिव किसे बनाया गया है? तो ये ऋत्विक रंजन पांडे को बनाया गया है। वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? के सी नियोगी जी थे। और पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? नंदकिशोर सिंह जी थे, ठीक है। और वित्त आयोग के अध्यक्षों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो ये पाँच वर्ष का होता है, ठीक है। इसमें एक अध्यक्ष होता है और चार सदस्य होते हैं। इसकी स्थापना, वित्त आयोग की स्थापना यानी गठन कब किया गया था? तो ये 1951 में किया गया था। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है? तो ये 280 में, ठीक है। और देखिए इनके अध्यक्षों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और ये किस अनुच्छेद में लिखा है? 280 एक में। अभी हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश के कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ये तीन खिलाड़ियों को। कौन कौन से? एक तो ऐश्वरी प्रताप सिंह तोमर, इनका संबंध खरगोन डिस्ट्रिक्ट से है और ये शूटिंग से है। एक है प्राची यादव, ठीक है, इनका संबंध ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट से है और ये पैरा कैनोइंग प्लेयर है, पैरा कैनोइंग प्लेयर है ये, ठीक है। और एक सुशीला चानू, ठीक है, ये मध्य प्रदेश हॉकी टीम की खिलाड़ी रही है और पूर्व भारतीय हॉकी महिला टीम की कैप्टन भी रही है। सुशीला चानू का जन्म जन्म जो है वो मणिपुर में हुआ था, लेकिन इनका संबंध जो है वो हमारे मध्य प्रदेश महिला हॉकी एकेडमी से है।
और ये किस खेल से संबंधित है? तो हॉकी से है, तो याद रखिएगा। और अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के कितने खेल प्रशिक्षकों को द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो हमारे मध्य प्रदेश के एक खेल प्रशिक्षक को द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। उनका नाम है शिवेंद्र सिंह। शिवेंद्र सिंह का संबंध किस खेल से है? तो ये हॉकी से है। और इनका संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो ग्वालियर से है, ठीक है। तो शिवेंद्र सिंह का नाम याद रखिएगा। शिवेंद्र सिंह को द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। इनका संबंध हॉकी से है। शरत कमल को भारत के सर्वोच्च खेल सम्मान मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। इनका संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध है टेबल टेनिस से। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। टेबल टेनिस से है कौन? शरत कमल। और इनको 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया था। और अभी हाल और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की बात करें तो इसकी स्थापना 1991 में हुई थी और इसमें पुरस्कार राशि 25 लाख रुपए दी जाती है और ये खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला हमारे देश का सर्वोच्च पुरस्कार भी है, ठीक है। और देखिए अभी हाल ही में 2023 में किसे किसे मिला है? तो ये चिराग चंद्रशेखर शेट्टी को मिला है, बैडमिंटन खिलाड़ी है। सात्विक साईराज को मिला है, ये बैडमिंटन, इनको संयुक्त रूप से मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। हाल में यूनेस्को के द्वारा क्रिएटिव सिटी ऑफ म्यूजिक का खिताब किस शहर को दिया गया है? ये संगीत सम्राट तानसेन की जन्मस्थली ग्वालियर को दिया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। संगीत सम्राट तानसेन कहे जाते हैं, इनकी जन्मस्थली कहाँ पर है? तो ये ग्वालियर की है। तो ग्वालियर शहर को ही क्रिएटिव सिटी ऑफ म्यूजिक का खिताब मिला है। और ये किसके द्वारा दिया गया है? यूनेस्को के द्वारा दिया गया है, ठीक है। और देखिए क्रिएटिव सिटी ऑफ लिटरेचर का अवार्ड किसे मिला है? तो ये कोझिकोड को मिला है। कोझिकोड कहाँ पर है? ये केरला में है, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। क्रिएटिव सिटी ऑफ लिटरेचर का अवार्ड यानी साहित्य का अवार्ड बोले तो वो कोझिकोड को दिया है, और संगीत में बोले तो किसे मिला है? ग्वालियर को मिला है। और देखिए यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सिटी में भी आते हैं ग्वालियर और ओरछा, ठीक है। ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सिटी भी है। और देखिए India's both the nomination have been included in the UNESCO creative cities network, Gwalior for music and Kozhikode for literature, ठीक है। तो ग्वालियर को म्यूजिक के लिए और कोझिकोड को लिटरेचर के लिए मिला है। देखिए बात करें हम यहाँ पर यूनेस्को की, तो इसकी फुल फॉर्म जो है United Nation Educational Scientific and Culture Organisation, ठीक है। United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. इसकी स्थापना कब हुई थी? ये 16 नवंबर 1945 को हुई थी, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ये पेरिस में है, पेरिस फ्रांस में है। और ये क्वेश्चन MPPSC में अभी हाल ही में पूछा भी गया था। स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में संयुक्त रूप से प्रथम स्थान किस शहर को मिला है? तो ये एक इंदौर को और एक सूरत को। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इंदौर और सूरत को स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में संयुक्त रूप से प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो दोनों को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। दूसरा स्थान खाली है और तीसरे स्थान पर नवी मुंबई है, ठीक है। तीसरे स्थान पर नवी मुंबई है, चौथे स्थान पर विशाखापट्टनम है और पांचवें स्थान पर हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है, ठीक है। अच्छा देखिए, बात करें स्वच्छता सर्वेक्षण की, तो ये इसकी इसकी शुरुआत कब हुई थी? 2016 से इसकी शुरुआत हुई है। और इसकी इस वर्ष की थीम क्या थी? 2023 की थीम की बात करें हम तो वेस्ट टू वेल्थ 2023 की थीम थी और 2024 की थीम क्या है? रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल, ठीक है। तो थीम याद रखिएगा 2024 की है रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल और 2023 की थीम क्या थी? वेस्ट टू वेल्थ। और स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में देखिए इंदौर लगातार कौन सी बार प्रथम स्थान पर आया है? तो लगातार सातवीं बार जो है वो प्रथम स्थान पर आया है, ठीक है। तो इंदौर शहर जो है वो लगातार सातवीं बार पहले स्थान पर आया है। इसमें हमारे मध्य प्रदेश को कितने अवार्ड मिले हैं स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में? तो सात अवार्ड दिए गए हैं। और स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में देश में सबसे स्वच्छ राज्यों का सही क्रम क्या है? तो देखिए पहले स्थान पर महाराष्ट्र है, दूसरे स्थान पर हमारा मध्य प्रदेश है और तीसरे स्थान पर छत्तीसगढ़ है, ठीक है। तो पहले स्थान पर महाराष्ट्र है, ठीक है, दूसरे स्थान पर एमपी है और तीसरे स्थान पर जो है वो छत्तीसगढ़ है, ठीक है। और देखिए स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में नौरोजाबाद एक लाख से अधिक जनसंख्या जनसंख्या वाले शहरों में फास्ट मूविंग सिटी श्रेणी में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। किसको? नौरोजाबाद को। तो ये किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये उमरिया डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। और फास्ट मूविंग सिटी श्रेणी में एक लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों में अमरकंटक को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है और अमरकंटक हमारे मध्य प्रदेश के अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। तो याद रखिएगा फास्ट मूविंग सिटी श्रेणी में प्रथम स्थान उमर उमरिया डिस्ट्रिक्ट के नौरोजाबाद को हुआ है और द्वितीय स्थान अमरकंटक को हुआ है। अमरकंटक हमारे मध्य प्रदेश के अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में है। और स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में 15,000 से 20,000 जनसंख्या वाले शहरों में पश्चिम जोन का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? तो ये बुदनी है। बुदनी सीहोर डिस्ट्रिक्ट में आता है और यहीं से हमारे मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कौन? शिवराज सिंह चौहान जी विधायक हैं। और देखिए स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में एक लाख से कम आबादी वाले शहरों में किस शहर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये सासवड़ को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर ए। और पाटन इसमें दूसरे स्थान पर है, ठीक है, पहले स्थान पर सासवड़, दूसरे स्थान पर पाटन और तीसरे स्थान पर लोनावाला है, ठीक है। तो ये सही क्रम भी याद रखिएगा, पहले स्थान पर सासवड़, दूसरे स्थान पर पाटन और तीसरे स्थान पर लोनावाला है।
और स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में सबसे स्वच्छ छावनी बोर्ड किसे घोषित किया गया है? तो ये महू को किया गया है। और महू हमारे मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट में है। और और देखिए सबसे स्वच्छ गंगा शहरों में किसे घोषित किया गया है? तो ये प्रयागराज जो कि यूपी में है और वाराणसी ये भी यूपी में है, ठीक है। तो इनको दोनों शहरों को सबसे स्वच्छ गंगा शहरों में घोषित किया है। और यूनेस्को के विश्व धरोहर समिति के छियालीसवें सत्र की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो ये हमारा देश भारत करेगा, ठीक है। कौन से सत्र की अध्यक्षता? छियालीसवें सत्र की अध्यक्षता। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पहली बार हमारा देश जो है वो यूनेस्को के विश्व धरोहर समिति के छियालीसवें सत्र की अध्यक्षता कर रहा है, ठीक है। और यूनेस्को इसके पहले भी पूछा जा चुका है, तो यूनेस्को का फुल फॉर्म याद रखिएगा, United Nation Educational Scientific and Culture Organisation. स्थापना इसकी 16 नवंबर 1945 को हुई थी। इसकी, इसका जो मुख्यालय है फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। वर्तमान में इसके महानिदेशक कौन है? ऑड्रे अजोले है। अभी हाल ही में 12 जनवरी 2024 को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने नवी मुंबई में देश के सबसे लंबे पुल अटल सेतु का उद्घाटन किया है। इसकी लंबी लंबाई कितनी है? तो ये 21.8 किलोमीटर है। इसकी लंबाई 21.8 किलोमीटर है। और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के किस जिले में पीएम जनमन योजना के प्रथम चरण का शुभारंभ किया है? तो ये शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। और प्रधान पीएम जनमन योजना का फुल फॉर्म क्या है? प्रधानमंत्री जनजातीय न्याय महाअभियान। देखिए अभी हाल ही में खरगोन ने अपना गौरव दिवस कब मनाया है? तो ये मनाया है 14 जनवरी को, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। खरगोन ने अभी अपना गौरव दिवस मनाया है और ये 14 जनवरी को मनाया है, ठीक है। और देखिए 31 मई को किस जिले का गौरव दिवस मनाया जाता है, किस शहर का? तो ये इंदौर का गौरव दिवस मनाया जाता है, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश में 31 मई को इंदौर का गौरव दिवस मनाया जाता है। और 1 जून की बात करें तो 1 जून को हमारे मध्य प्रदेश में भोपाल डिस्ट्रिक्ट का गौरव दिवस मनाया जाता है। और 24 जून की बात करें तो 24 जून को हमारे मध्य प्रदेश में जबलपुर डिस्ट्रिक्ट का गौरव दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और 25 दिसंबर डेट भी याद रखिएगा, 25 दिसंबर को ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट का गौरव दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट का गौरव दिवस कब मनाया जाता है? ये 25 दिसंबर को मनाया जाता है। और 22 मार्च डेट भी याद रखिएगा, 22 मार्च को उज्जैन का गौरव दिवस मनाया जाता है, ठीक है। पहले मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम्स का समग्र चैंपियन कौन बना है? तो ये हमारा मध्य प्रदेश बना है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी। और मध्य प्रदेश देखिए पहली बार मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम्स का आयोजन किया गया है कहाँ पर? तो ये दीव में, ठीक है, दीव में गोगरा बीच पर किया गया है। तो यहाँ पर हमारे मध्य प्रदेश ने कुल 18 पदक जीते हैं, जिसमें से 7 गोल्ड गोल्ड मेडल है और 7 गोल्ड मेडल के साथ हमारा मध्य प्रदेश पहले स्थान पर है। और देखिए अभी हाल ही में भारत के पहले और एशिया के पांचवें डार्क स्काई पार्क की मान्यता किसे मिली है? तो ये पेंच टाइगर रिजर्व को मिली है, ठीक है। पेंच टाइगर रिजर्व किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये छिंदवाड़ा और सिवनी डिस्ट्रिक्ट में है और इसका थोड़ा भाग नागपुर में भी आ जाता है, ठीक है। नागपुर कहाँ पर है? तो ये महाराष्ट्र में है, याद रखिएगा। वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व की बात करें तो ये हमारे मध्य प्रदेश का सातवां और हमारे देश का चौवनवां टाइगर रिजर्व है। किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये सागर, दमोह, ठीक है, और नरसिंहपुर, ठीक है, तीन डिस्ट्रिक्ट में आता है, सागर, दमोह और नरसिंहपुर। और ये हमारे देश का लेटेस्ट टाइगर रिजर्व है। कौन सा? वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। इसका क्षेत्रफल याद रखिएगा 1414 किलोमीटर स्क्वायर। और इसे टाइगर रिजर्व की मान्यता कब दी गई थी? तो ये सितंबर 2023 में दी गई थी। वर्ष 2022 की राज्यों के स्टार्टअप रैंकिंग में मध्य प्रदेश को किस श्रेणी में सम्मानित किया गया है? तो ये लीडर्स श्रेणी में सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अभी हाल ही में नीति आयोग की बहुआयामी गरीबी रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक गरीबी में कमी दर्ज करने वाले राज्यों में मध्य प्रदेश किस स्थान पर है? तो ये तृतीय स्थान पर है। पहले स्थान पर यूपी है, दूसरे स्थान पर बिहार है और तीसरे स्थान पर हमारा मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश की पहली सेंट्रल ड्रग टेस्टिंग लैब किस जिले में स्थापित की जाएगी? तो ये इंदौर में स्थापित की जाएगी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश की पहली central drug testing lab Indore district में स्थापित की जाएगी। मध्य प्रदेश के किस शहर में राष्ट्रीय मीडिया संग्रहालय की स्थापना की जाएगी? तो ये की जाएगी भोपाल में, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भोपाल में राष्ट्रीय मीडिया संग्रहालय की स्थापना की जाएगी। इस संग्रहालय की स्थापना भोपाल में भी कहां पर की जाएगी? तो ये माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकार, पत्रकारिता विश्वविद्यालय में की जाएगी। मध्य प्रदेश पावर मैनेजमेंट कंपनी ने किस परमाणु विद्युत परियोजना से विद्युत क्रय करने का एक पावर परचेस एग्रीमेंट किया है? तो ये काकरापुर गुजरात से। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। काकरापुर गुजरात से अभी हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश पावर मैनेजमेंट कंपनी ने विद्युत क्रय करने का एक पावर परचेस एग्रीमेंट किया है। देखिए मध्य प्रदेश के किस जिले में देश का पहला जियो पार्क बनाया जाएगा? तो ये जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश की संस्कारधानी जबलपुर में देश का पहला जियो पार्क बनाया जाएगा। देखिए मध्य प्रदेश का पहला परमाणु पावर प्लांट किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो ये मंडला डिस्ट्रिक्ट में स्थापित किया जाएगा, मंडला जिले के चुटका में स्थापित किया जाएगा। तो इसका आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो देखिए अभी हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा हमारे देश के चार राज्यों में 10 परमाणु पावर प्लांट स्थापित किए जाने की घोषणा की है। कौन कौन से राज्य? एक तो हमारा मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान और कर्नाटका। इन चार राज्यों में 10 परमाणु पावर प्लांट स्थापित किए जाएंगे, जिसमें से एक हमारे मध्य प्रदेश में भी स्थापित किया जाएगा। कहां पर? मंडला के चुटका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मनरेगा योजना के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश को देश में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये चतुर्थ स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है, चौथा स्थान प्राप्त हुआ है। तो इसका आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, चौथा स्थान। देखिए बात करें हम यहाँ पर मनरेगा की, ठीक है, तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act 2005, ठीक है, हिंदी में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम। देश का पहला ह्यूमन कैपिटल बैंक मध्य प्रदेश के किस जिले में खोला गया है? तो ये शाजापुर जिले के सुजालपुर में खोला गया है, ठीक है, शाजापुर जिले के सुजालपुर तहसील में देश का पहला ह्यूमन कैपिटल बैंक खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मछुआ क्रेडिट कार्ड बनाने में मध्य प्रदेश को देश में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है?
तो ये प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मछुआ क्रेडिट कार्ड बनाने में हमारे मध्य प्रदेश को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, समीर दात का संबंध किस खेल से है? तो हॉकी से है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। समीर दात का संबंध किस खेल से है? तो ये हॉकी से है। मध्य प्रदेश की पहली हाईटेक फ्लोरिकल्चर नर्सरी और एयरोपोनिक्स लैब किस जिले में स्थापित की जाएगी? तो ये ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में स्थापित की जाएगी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। मध्य प्रदेश की पहली हाईटेक फ्लोरिकल्चर नर्सरी और एरोपोनिक्स लैब ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में स्थापित की जाएगी। इस जिले में स्थित गोधड़देव मंदिर को राज्य संरक्षित स्मारक घोषित किया गया है। तो ये किस जिले में है गोधड़देव मंदिर? छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। किस जिले में स्थित गोधड़देव मंदिर को राज्य संरक्षित स्मारक घोषित किया गया है? ये छिंदवाड़ा जिले के तहसील चांद के नीलकंठी कला क्षेत्र में स्थित है, ठीक है। इसका निर्माण कब किया गया था? ये तेरहवीं सदी में इसका निर्माण हुआ था। यह मंदिर किस भगवान को समर्पित है? तो यह भगवान शिव को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए 108 फीट ऊंची भगवान परशुराम की अष्ट धातु की प्रतिमा किस जिले में स्थापित की जाएगी? तो ये कटनी में स्थापित की जाएगी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। 108 फीट ऊंची भगवान परशुराम जी की अष्ट धातु प्रतिमा कटनी में स्थापित की जाएगी। परशुराम जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो इनका जन्म हमारे मध्य प्रदेश के इंदौर जिले के ग्राम मानपुर के जानापाव पर्वत में हुआ था। और कब हुआ था? तो ये वैशाख शुक्ल तृतीया को हुआ था, ठीक है। और वैशाख शुक्ल तृतीया को ही भगवान परशुराम जी की जयंती मनाई जाती है। हमारा देश की पहली आर्टिफिशियल कैनो सलालम एकेडमी किस शहर में स्थापित की जाएगी? तो ये ग्वालियर में स्थापित की जाएगी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। देश की पहली artificial canoe slalom academy Gwalior में स्थापित की जाएगी। इस क्वेश्चन है हमारा, देश का पहला सेंटर फॉर ट्राइबल कम्युनिटी कहाँ तैयार किया जाएगा? तो ये भोपाल में तैयार किया जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। देश का पहला centre for tribal community Bhopal में तैयार किया जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा पानी पर तैरता सौर ऊर्जा पावर प्लांट यानी फ्लोटिंग सोलर प्लांट किस शहर में बनाया जा रहा है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट के ओमकारेश्वर में बनाया जा रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ओमकारेश्वर। और किस नदी पर बनाया जाएगा ये? तो ये नर्मदा नदी पर बनाया जा रहा है, ठीक है। और ये विश्व का सबसे बड़ा पानी पर तैरता सौर ऊर्जा पावर प्लांट है। इसकी क्षमता कितनी रहेगी? तो ये 600 मेगावाट की इसकी क्षमता रहेगी। और देखिए भी हाल ही में कौन सा राज्य जंगल की आग को आपदा मानने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो ये हमारा मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश जो है वो जंगल की आग को आपदा मानने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। और मध्य प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व में गिद्ध रेस्टोरेंट की शुरुआत की जाएगी? तो ये वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व में गिद्धों की गिद्ध रेस्टोरेंट की शुरुआत की जाएगी। और हाल ही में उत्कृष्ट पर्यावरण प्रबंधन के लिए प्रतिष्ठित Skoch order of merit award 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को सम्मानित किया गया है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो ये सितंबर 1970।
फोर में की गई थी। मध्य प्रदेश से कितने व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? तो ये चार व्यक्तियों को, ठीक है। तो हमारे मध्य प्रदेश में चार व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। और हमारे मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले के जो पंडित ओम प्रकाश शर्मा जी है, इनको 2024 का पद्मश्री पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। किस क्षेत्र में? तो कला के क्षेत्र में। और कला के क्षेत्र में ही कालूराम बामनिया को भी सम्मानित किया गया है। इनका संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो इनका संबंध है देवास डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है। इनका संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो देवास डिस्ट्रिक्ट से है। कालूराम बामनिया जी, इनको भी पद्मश्री पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। किस क्षेत्र में? कला के क्षेत्र में। और भगवती लाल पुरोहित जी का नाम भी याद रखिएगा, भगवती लाल राज पुरोहित जी, इनको साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। किस जिले के हैं? तो इनका जन्म जो है वो धार डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। और कर्मस्थली कौन सी रही है इनकी? तो उज्जैन रही है। और भिंड के सत्येंद्र सिंह लोहिया जी, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, इनको भी पद्मश्री पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। किस क्षेत्र में? तो खेल के क्षेत्र में। ये पैरा स्विमर है, ठीक है। और इससे पहले देखिए 2014 में इनको विक्रम पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। और 3 दिसंबर 2019 को सर्वश्रेष्ठ दिव्यांग खिलाड़ी के राष्ट्रीय अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। मध्य प्रदेश के अवनीश तिवारी को किस क्षेत्र में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? तो ये सामाजिक सेवा के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अभी हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश के अवनीश तिवारी को आ, सामाजिक सेवा के लिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। और ये किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट से है। और ये है अवनीश तिवारी दोस्तों। और देखिए ये डाउन सिंड्रोम से भी पीड़ित है। डाउन सिंड्रोम क्या होता है? देखिए इसमें जो बच्चे हैं उनका जो सर है वो छोटा या मोटा हो जाता है, बौद्धिक विकास भी कम होता है, ठीक है। और अभी हाल ही में इन्हें प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। अच्छा, ये 2024 का राष्ट्रीय प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार है। 2023 की बात करें तो 2023 में हमारे मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश से किसे मिला था? तो ये मिला था आदित्य प्रताप सिंह चौहान। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी हाल ही में गृह मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा देश के सर्वश्रेष्ठ थानों में किस जिले के सिविल लाइन थाने का चयन किया गया है? तो ये देवास जिले के सिविल लाइन थाने का चयन किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अभी हाल ही में गृह मंत्रालय के द्वारा देश के सर्वश्रेष्ठ थानों में देवास जिले के सिविल लाइन थाने का चयन किया गया है, ठीक है। और ये है हमारे मध्य प्रदेश के डीजीपी सुधीर सक्सेना जी, तो इनके द्वारा ही ये अवार्ड दिया गया है देवास पुलिस थाने को। आपको पता होगा देश का पहला आईएसओ प्रमाणित महिला थाना किस जिले का बन गया है? तो ये भोपाल का, ठीक है। तो देश का पहला महिला थाना भोपाल आईएसओ प्रमाणित बन गया है। इन दो राज्यों के बीच पार्वती, कालीसिंध और चंबल परियोजना को लेकर एक एमओयू साइन किया गया है। तो ये हमारे मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है।
मध्यप्रदेश और राजस्थान के बीच पार्वती कालीसिंध और चंबल परियोजना को लेकर एक एमओयू साइन किया गया है। और केन बेतवा लिंक परियोजना किन दो राज्यों के बीच है? तो ये मध्यप्रदेश और उत्तर प्रदेश के बीच है, ठीक है। तो याद रखिएगा, पार्वती कालीसिंध चंबल परियोजना ये मध्यप्रदेश और राजस्थान, केन बेतवा लिंक परियोजना मध्यप्रदेश और उत्तर प्रदेश। हाल ही में मध्यप्रदेश के किस शहर की प्रीति रजक सेना की पहली महिला सूबेदार बन गई है? तो ये है महू की। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अभी हाल ही में मध्यप्रदेश के महू शहर की प्रीति रजक सेना की पहली महिला सूबेदार बन गई है। और देखिए जो प्रीति रजक है ये शूटिंग प्लेयर है, ठीक है। तो इनके द्वारा देखिए चीन के हांगझू में जो एशियन गेम्स हुए थे वहां पर रजत पदक जीता गया था। प्रीति रजक ने कौन सा पदक जीता था? रजत पदक जीता था। तो प्रीति रजक सेना की पहली महिला सूबेदार बन गई है। और प्रीति रजक का संबंध किस खेल से है? शूटिंग से है। देखिए एशियन गेम की बात करें तो एशियन गेम का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो ये चाइना में किया गया था, चाइना के हांगझू में किया गया था, ठीक है। कब से कब तक? तो ये तो ये तेईस सितंबर से लेकर आठ अक्टूबर तक किया गया था। यहाँ पर भारत ने देखिए अट्ठाईस स्वर्ण पदक, ठीक है, और अड़तीस रजत पदक और कांस्य पदक कितने थे? इकतालीस कांस्य पदक। तो कुल टोटल पदक कितने जीते हैं? वन ज़ीरो सेवन। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। अट्ठाईस, अड़तीस, इकतालीस, ये पेयर याद रखिएगा। अट्ठाईस गोल्ड मेडल, अड़तीस सिल्वर मेडल और इकतालीस कांस्य पदक, ठीक है, यानी ब्रॉन्ज मेडल। में हमारे मध्यप्रदेश ने देखिए छह गोल्ड मेडल, छह सिल्वर मेडल और चार ब्रॉन्ज मेडल, तो कुल हमारे मध्यप्रदेश ने सोलह मेडल जीते हैं, ठीक है। तो हमारे मध्यप्रदेश ने कुल सोलह मेडल जीते हैं और हमारे देश ने कुल कितने मेडल जीते हैं? वन जीरो सेवन मेडल जीते हैं। इसमें सबसे ज्यादा पदक किसने जीते हैं? तो ये ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने जीते हैं। सुदीप्ति हजेला का नाम याद रखिएगा, घुड़सवारी से है और इन्होंने देखिए भारत को घुड़सवारी में इकतालीस साल बाद स्वर्ण पदक दिलाया है, ठीक है। इसी में आ, महिला ट्रैप टीम की जो प्रीति रजक है, प्रीति रजक भी शूटिंग से है, तो इन्होंने कौन सा पदक दिलाया है? रजत पदक दिलाया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में भारत निर्वाचन आयोग ने किस जिला पंचायत के सीईओ को विधानसभा चुनाव 2023 के कार्य संचालन में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया है? तो ये निवाड़ी जिले के सीईओ को। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। निवाड़ी जिले के जो सीईओ है इनका नाम क्या है? रोहिणी सक्सेना जी। तो इनको अभी हाल ही में आ, किस भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा विधानसभा चुनाव 2023 के कार्य संचालन में उत्कृष्ट योगदान के लिए सम्मानित किया गया है। मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? श्री मोहन यादव जी। तो इन्होंने मध्यप्रदेश में तबला दिवस कब मनाए जाने की घोषणा की है? तो ये 25 दिसंबर को, ठीक है। तो अब हमारे मध्यप्रदेश में हर साल 25 दिसंबर को तबला दिवस मनाया जाएगा। और देखिए आपको पता ही होगा कि अभी हाल ही में हमारे मध्यप्रदेश के ग्वालियर शहर में, कहाँ पर? ग्वालियर शहर में तानसेन समारोह का आयोजन किया गया था। और ये तानसेन समारोह का कौन सा संस्करण है? तो ये निन्यानवेवा संस्करण है। और देखो 25 दिसंबर को यहाँ पर जो तानसेन समारोह का आयोजन किया जा रहा था, तो यहाँ पर 1500 से अधिक तबला वादकों ने एक, एक साथ अपनी प्रस्तुति देकर Guinness world of book records में अपना नाम दर्ज करवाया है। इसी दिन अब 25 दिसंबर को हमारे मध्यप्रदेश में तबला दिवस भी मनाया जाएगा। अच्छा, तानसेन समारोह का आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? तो ये ग्वालियर में किया जा रहा है। और कौन सा आयोजन है ये? निन्यानवेवा आयोजन संस्करण है। राष्ट्रीय तानसेन सम्मान भी दिया जाता है। तो 2022 का राष्ट्रीय तानसेन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये पंडित गणपति भट्ट को। और तानसेन सम्मान की शुरुआत कब से की गई थी? तो ये 1980 से की गई थी, ठीक है, 1980 से की गई थी। और इसमें पुरस्कार राशि पाँच लाख रुपए दी जाती है, ठीक है। 2021 का जो है वो पंडित नित्यानंद हल्दीपुरी को मिला था, 2020 का सतीश व्यास को मिला था और 2019 का किसे मिला था? पंडित विद्याधर को मिला था। और ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। और देखिए, आपको पता ही होगा कि ग्वालियर को यूनेस्को की क्रिएटिव सिटी की सूची में भी शामिल किया गया है। हमारे देश की जो दो सिटी है, कौन कौन सी? एक तो केरल की कोझिकोड, ठीक है, केरल की जो कोझिकोड है इसे साहित्य के लिए शामिल किया गया है और ग्वालियर को संगीत शहर के रूप में शामिल किया गया है। तो याद रखिएगा 25 दिसंबर को तबला दिवस के रूप में मनाया जाएगा। और देखिए, बात करें 31 अगस्त को हमारे मध्य प्रदेश में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये विमुक्ति जाति दिवस मनाया जाता है। कब से मनाया जा रहा है? 2021 से मनाया जा रहा है, ठीक है। तो 31 अगस्त को हमारे मध्य प्रदेश में विमुक्ति जाति दिवस मनाया जाता है। देखिए, ये जो दिवस है ये खानाबदोश और अर्ध खानाबदोश जनजातियों की एक विशेष पंचायत का आयोजन किया गया था यहाँ पर। तो इसी दिन से हम विमुक्ति जाति दिवस मना रहे हैं। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? संबंधित वर्ग को अधिक से अधिक लाभ प्रदान कर विकास की मुख्य धारा से जोड़ना है। 15 नवंबर की बात करें तो देखिए 15 नवंबर को हमारे मध्य प्रदेश में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो हमारे मध्य प्रदेश में 15 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है। और 15 नवंबर को ही बिरसा मुंडा जी की जयंती भी है। इसी दिन 2022 में हमारे मध्य प्रदेश में पेसा एक्ट भी लागू हुआ था। और 2 मई को हमारे मध्य प्रदेश में लाडली लक्ष्मी उत्सव मनाया जाता है। पहली बार कब मनाया था ये? तो ये 2022 में मनाया था, ठीक है। तो 2 मई को दो, दो मई को हमारे मध्य प्रदेश में लाडली लक्ष्मी उत्सव मनाया जाता है। और देखिए, इसके पहले MPPSC में ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, ठीक है। 2021 में विमुक्ति जनजाति दिवस कब मनाया जाता है पूछा था, तो ये 31 अगस्त को मनाया जाता है। और 2022 का जो हुआ था उसमें पूछा था कि मध्य प्रदेश में लाडली लक्ष्मी उत्सव कब मनाया गया, तो ये 2 मई को मनाया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन के साथ। तो देखिए, शोध आधारित देश का पहला आईआईटी सैटेलाइट परिसर किस जिले में स्थापित किया जा रहा है? तो ये उज्जैन में स्थापित किया जा रहा है। हाल ही में केंद्रीय खनिज संसाधन विभाग के द्वारा किस राज्य को भारत में खनिज ब्लॉकों की नीलामी में प्रथम स्थान प्राप्त करने के लिए अवार्ड दिया गया है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश को। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व प्रबंधक मिलिंद कनमड़ीकर का निधन हो गया है। वे मध्य प्रदेश क्रिकेट संगठन में किस पद पर रहते? तो सचिव पद पर रहते। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी। और मध्य प्रदेश क्रिकेट संगठन की स्थापना 1941 में हुई थी। कि इंदौर पुलिस कमिश्नर मकरंद देउस्कर को किस अर्धसैनिक बल में आईजी नियुक्त किया गया है? तो ये बीएसएफ में आईजी नियुक्त किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अभी हाल ही में मकरंद देउस्कर को बीएसएफ में आईजी नियुक्त किया गया है। और देखिए मकरंद देउस्कर की बात करें तो ये देखिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि हमारे मध्य प्रदेश के दो शहरों में पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू है, ठीक है। और ये पुलिस कमिश्नर प्रणाली कब से लागू है? तो 2021 से लागू है, ठीक है। तो देखिए भोपाल के जो पहले पुलिस कमिश्नर कौन थे? तो ये मकरंद देउस्कर ही थे, ठीक है। मकरंद देउस्कर जी जो थे ये भोपाल के पहले पुलिस कमिश्नर थे। और इंदौर के पहले पुलिस कमिश्नर कौन थे? तो ये हरिनारायणचारी मिश्र थे, ठीक है। हरिनारायणचारी मिश्र इंदौर के पहले पुलिस कमिश्नर थे और भोपाल के पहले पुलिस कमिश्नर कौन थे? तो ये मकरंद देउस्कर थे। इनका ट्रांसफर कर दिया गया दोनों का। तो मकरंद देउस्कर को इंदौर का पुलिस कमिश्नर बनाया गया और हरिनारायणचारी मिश्र को भोपाल का पुलिस कमिश्नर बनाया गया। और हाल ही में सर्वश्रेष्ठ पावर स्टेशन कॉम्प्लेक्स के लिए हमारे मध्य प्रदेश के किस विद्युत गृह को सर्वश्रेष्ठ विद्युत गृह का पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ये सतपुड़ा विद्युत गृह सारनी को। और ये किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में है। सतपुड़ा ताप विद्युत गृह हमारे मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में है। और चांदनी ताप विद्युत गृह की बात करें तो ये हमारे मध्य प्रदेश के बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। और संजय गांधी ताप विद्युत गृह हमारे मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये उमरिया डिस्ट्रिक्ट में है। और मरही खेड़ा जल विद्युत गृह कहाँ पर है? तो ये शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में है मरही खेड़ा जल विद्युत गृह। देखिए अभी हाल ही में तमिलनाडु में आयोजित छठवां खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 में मध्य प्रदेश को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो हमारे मध्य प्रदेश को फोर्टीन स्थान प्राप्त हुआ है, यानी चौदहवां स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है। पहला स्थान महाराष्ट्र को प्राप्त हुआ है, दूसरा स्थान तमिलनाडु को प्राप्त हुआ है और तीसरा स्थान हरियाणा को, ठीक है। सबसे पहले बात करें हम यहाँ पर खेलो इंडिया यूथ गेम्स की, तो इसकी शुरुआत कब की गई थी? ये 2018 से की गई थी, ठीक है। इसकी शुरुआत 2018 में की गई थी। और पहले, पहला खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो ये न्यू दिल्ली में किया गया था, ठीक है। और ये अभी हाल ही में 2023 का है, ये 2024 में आयोजित किया गया है। तो इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? ये तमिलनाडु में किया गया है। और ये इसका कौन सा संस्करण है? तो ये छठवां संस्करण है। इसका आयोजन कब से कब तक किया गया? तो ये 19 जनवरी से लेकर, ठीक है, 19 जनवरी से लेकर 31 जनवरी तक इसका आयोजन किया गया, ठीक है। और देखिए इसका शुभंकर क्या है? तो ये है वीरा मंगाई वेलु नाचियार, ठीक है। इसका शुभंकर याद रखिएगा, वीरा मंगाई वेलु नाचियार। देखिए बात करें हम यहाँ पर पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स की, तो पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो ये हमारे मध्य प्रदेश में किया गया था। मध्य प्रदेश के कितने शहरों में किया गया था? तो हमारे मध्य प्रदेश के आठ शहरों में किया गया था और एक दिल्ली में भी था, ठीक है। तो मध्य प्रदेश के कौन कौन से शहर हैं? भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, महेश्वर, ठीक है, और एक था बालाघाट और एक मंडला। ये आठ शहरों में आयोजित किया गया था पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स। इसका आयोजन कब से कब तक किया गया था? तो ये 30 जनवरी 2023 से लेकर 11 फरवरी 2023 तक इसका आयोजन किया गया था। और इसका शुभंकर क्या था? तो इसका शुभंकर था चीता, आशा और मोगली। और इसका थीम सॉन्ग क्या था? हिंदुस्तान का दिल धड़का दो। मसाल अमरकंटक थी। और कुल कुल कितने खेल शामिल थे इसमें? सत्ताईस खेल शामिल थे इसमें। और देखिए इसमें पहली रैंक जो है वो महाराष्ट्र की आई थी। महाराष्ट्र ने कुल कितने पदक जीते थे? तो ये एक सौ इकसठ पदक जीते थे। दूसरी रैंक हरियाणा की आई थी। हरियाणा ने कुल कितने पदक जीते थे? तो हरियाणा ने कुल एक सौ अट्ठाईस पदक जीते थे, ठीक है। और तीसरी रैंक हमारे मध्य प्रदेश की थी। मध्य प्रदेश की तीसरी रैंक थी। मध्य प्रदेश ने कुल कितने पदक जीते थे? तो मध्य प्रदेश ने कुल छियानवे पदक जीते थे, जिसमें थर्टी नाइन स्वर्ण पदक थे, ठीक है, थर्टी नाइन स्वर्ण पदक थे और तीस रजत पदक थे, तीस रजत पदक थे, सत्ताईस कांस्य पदक थे। और देखिए मुख्यमंत्री मोहन यादव ने किस शहर को वर्ल्ड वेटलैंड सिटी बनाने की घोषणा की है? तो ये इंदौर को, ठीक है। अभी आपको पता होगा दो फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया गया है। तो यहाँ पर हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री जो है वो सिरपुर तालाब गए थे, जो कि रामसर साइट भी है सिरपुर तालाब, और वहाँ पर उन्होंने घोषणा की है कि इंदौर शहर को वर्ल्ड वेटलैंड सिटी बनाया जाएगा। देखिए हमारे देश में रामसर साइटों की संख्या कितनी है? तो ये अस्सी है, ठीक है। हमारे देश में रामसर साइटों की संख्या कितनी है? तो ये अस्सी है, जिसमें से हमारे मध्य प्रदेश में कितनी रामसर साइट है? तो चार रामसर साइट है, ठीक है। कहाँ कहाँ पर है? एक तो भोपाल में है, एक शिवपुरी में है और दो इंदौर में है, ठीक है। दो इंदौर में है, एक भोपाल में है और एक शिवपुरी में है। भोपाल में कौन सी है? तो ये भोज वेटलैंड है, ठीक है। इसे रामसर साइट में शामिल कब किया गया था? तो ये 2002 में शामिल किया गया था, ठीक है। इसे रामसर साइट में 2002 में शामिल किया गया था। ये हमारे मध्य प्रदेश की पहली रामसर साइट है। दूसरी रामसर साइट कौन सी है हमारे मध्य प्रदेश की? तो ये साख्य सागर झील है, ठीक है। साख्य सागर झील है, साख्य सागर झील है दूसरी रामसर साइट हमारे मध्य प्रदेश की। और ये कहाँ पर है? तो ये शिवपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। और इसका निर्माण जो है साख्य सागर झील का, इसका निर्माण माधवराव सिंधिया ने करवाया था। और ये हमारे मध्य प्रदेश की दूसरी रामसर साइट है साख्य सागर झील, ठीक है। माधव राष्ट्रीय उद्यान में है ये। तीसरी रामसर साइट कौन सी हमारे मध्य प्रदेश की? तो ये सिरपुर तालाब है। सिरपुर तालाब कहाँ पर है? तो ये इंदौर में है, ठीक है। तो सिरपुर तालाब जो है ये हमारे मध्य प्रदेश की तीसरी रामसर साइट है। और यशवंत सागर जो है, यशवंत सागर ये हमारे मध्य प्रदेश की चौथी रामसर साइट है, ठीक है। सिरपुर तालाब की बात करें तो इसे भी 2022 में रामसर साइट में शामिल किया गया था और इसका जो निर्माण है वो होलकरों द्वारा करवाया गया था, ठीक है। और बात करें यशवंत सागर की तो इसे भी 2022 में रामसर साइट में शामिल किया गया था। 2022 में हमारे मध्य प्रदेश में तीन रामसर साइट को शामिल किया गया था। कौन कौन सी? तो एक तो शिवपुर में स्थित साक्य सागर झील, एक सिरपुर तालाब इंदौर में स्थित और एक यशवंत सागर, ये भी इंदौर में है। तो मध्य प्रदेश के किस जिले में एशिया की सबसे बड़ी क्लाइंबिंग वॉल स्थापित की जा रही है? तो ये शहडोल में। में इंदौर का पुलिस कमिश्नर किसे नियुक्त किया गया है? तो ये राकेश गुप्ता को। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अभी हाल ही में इंदौर के पुलिस कमिश्नर जो है वो राकेश गुप्ता बने हैं। इसके पहले मकरंद देउस्कर थे, ठीक है। और भोपाल के पुलिस कमिश्नर कौन है? तो ये हरिनारायणचारी मिश्र जी हैं। और हमारे मध्य प्रदेश के पुलिस महानिदेशक कौन है? सुधीर सक्सेना जी है, ठीक है। और अभी हाल ही में किस जिले के लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी जी को भारतीय सेना में उप प्रमुख बनाया गया है? तो ये किस डिस्ट्रिक्ट से है? रीवा डिस्ट्रिक्ट से है, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर ए। और मध्य प्रदेश का तीसरा निजी सैनिक स्कूल कहाँ बनाया जाएगा? तो ये बुधनी सीहोर में बनाया जाएगा। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ये निजी क्षेत्र यानी प्राइवेट सैनिक स्कूल है। हमारे मध्य प्रदेश का पहला जो गवर्नमेंट सैनिक स्कूल है वो कहाँ पर है? वो रीवा में है, ठीक है। दूसरा कहाँ पर बनेगा गवर्नमेंट सैनिक स्कूल? तो ये भिंड के मालनपुर में बनेगा। और तीसरा कहाँ पर प्रस्तावित है? तो ये खरगोन में, गवर्नमेंट की बात हो रही है, ठीक है। और जो तीसरा निजी क्षेत्र का सैनिक स्कूल है ये कहाँ पर बनाया जाएगा? तो सीहोर में। मध्य प्रदेश विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक 2024 के अनुसार विश्वविद्यालयों में कुलपति पदनाम को अब क्या किया जा रहा है? तो ये कुलगुरु किया जा रहा है। तो इसका आंसर होगा तो ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में institute of chartered accountants of India द्वारा किस शहर के चार्टर्ड अकाउंट्स ब्रांच को देश की सर्वश्रेष्ठ ब्रांच का अवार्ड दिया गया है? तो ये इंदौर की। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी। और हाल ही में आरसीवीपी नरोन्हा प्रशासन एवं प्रबंधकीय अकादमी का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो ये विनोद कुमार को। तो इसका आंसर हो गया था option number C. Iqbal Singh Bains भी हमारे मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्य सचिव हैं और वीरा राणा अभी फिलहाल हमारे मध्य प्रदेश की मुख्य सचिव हैं। और राकेश गुप्ता जी को अभी हाल ही में इंदौर शहर का पुलिस कमिश्नर नियुक्त किया गया है। और देखिए हमारे मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? श्री एच एस कामत थे। और दूसरे मुख्य सचिव कौन थे? आर सी वी पी नरोन्हा थे, ठीक है। और ये हमारे मध्य प्रदेश के दो बार मुख्य सचिव रह चुके हैं। और आर सी वी पी नरोन्हा प्रशासन एवं प्रबंधकीय एकेडमी की बात करें तो देखिए इसकी स्थापना कब की गई थी? ये उन्नीस सौ छियासठ में की गई थी, ठीक है। इसका तब नाम लाल बहादुर शास्त्री लोक प्रशासन संस्थान हुआ करता था। उसके बाद इसका नाम चेंज कर दिया गया था 1975 में। 1975 में इसका नाम चेंज करके क्या रखा गया था? मध्य प्रदेश प्रशासन एकेडमी। फिर बाद में 2001 में, ठीक है, 2001 में इसका नाम क्या किया गया? क्या किया गया? आरसीवीपी नरोन्हा प्रशासन एवं प्रबंधकीय एकेडमी। अभी इसके महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो ये विनोद कुमार को। अभी हाल ही में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मध्य प्रदेश के किस जिले में कैंसर सेंटर का लोकार्पण किया है? तो ये उज्जैन में, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अभी हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने उज्जैन जिले में कैंसर सेंटर का लोकार्पण किया। देश विधानसभा में उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने वर्ष 2024-25 के लिए कितने रुपए का अंतरिम बजट पेश किया है? ये अंतरिम बजट है। इसके बाद जुलाई में फिर से आएगा बजट, जो कि लगभग साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए का रहेगा। और जो अंतरिम बजट है वो कितने लाख करोड़ रुपए का है? तो ये एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का है। 11 से 12 फरवरी 2024 को अटेर महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये भिंड डिस्ट्रिक्ट में किया गया है और यह दूसरा संस्करण का आयोजन है। पहले संस्करण का आयोजन कब किया गया था? तो ये 2023 में किया गया था। और दूसरे संस्करण का आयोजन कब किया गया है? तो ये 2024 में किया गया है। अभी हाल ही में किस जिले के विजया राघवगढ़ और कैमोर थाने को आईएसओ अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये कटनी डिस्ट्रिक्ट में है विजया राघवगढ़ और कैमोर थाना। और अभी हाल ही में इंदौर के पुलिस कमिश्नर किसे नियुक्त किया गया है? राकेश गुप्ता को। भोपाल के पुलिस कमिश्नर कौन है? तो हरिनारायणचारी मिश्र जी है। और हमारे मध्य प्रदेश के दो शहरों में पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू है, भोपाल और इंदौर में, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश के पुलिस महानिदेशक कौन है? तो ये सुधीर सक्सेना। और न्यू दिल्ली में आयोजित पहली बिम्स्टेक इक्वेटिक्स चैंपियनशिप 2024 की तैराकी प्रतिस्पर्धा में मध्य प्रदेश से किस खिलाड़ी ने रजत पदक जीता है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश से कन्या नायर ने, ठीक है। तो इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और अद्वैत पागे भी हमारे मध्य प्रदेश के तैराक हैं। सत्येंद्र सिंह लोहिया पैरा तैराक है, इनको हाल ही में पद्मश्री पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। और पलक शर्मा भी जो है हमारे मध्य प्रदेश से है और ये भी तैराक खिलाड़ी है। और देखिए अभी हाल ही में महिलाओं के विज्ञान में सहभागिता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कार्यक्रम का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये भोपाल में किया गया है। कब किया गया? तो ये 12 फरवरी को किया गया, ठीक है। और राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 13 फरवरी को मनाया जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 13 फरवरी को मनाया जाता है। और हाल ही में देखिए Constitution Club of India New Delhi में 96 स्कॉच समिट में मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड को ग्रामीण पर्यटन परियोजना के लिए टूरिज्म श्रेणी में कौन सा अवार्ड प्रदान किया गया है? तो ये सिल्वर मेडल प्रदान किया गया है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी। अभी हाल ही में Constitution Club of India New Delhi में 96 स्कॉच समिट हुई है। इसमें मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड को जो ग्रामीण पर्यटन परियोजना है इसके लिए टूरिज्म श्रेणी में सिल्वर अवार्ड प्रदान किया गया है। और देखिए मध्य प्रदेश के किस जिले में क्रांति सूर्य टांटिया भील विश्वविद्यालय बनाया जाएगा? तो ये खरगोन डिस्ट्रिक्ट में। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश के खरगोन डिस्ट्रिक्ट में क्रांति सूर्य टांटिया भील विश्वविद्यालय बनाया जाएगा। हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा किस जिले में तात्या टोपे विश्वविद्यालय खोलने का निर्णय लिया गया है? तो ये गुना डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो तात्या टोपे विश्वविद्यालय किस जिले में खोला जाएगा? गुना डिस्ट्रिक्ट में खोला जाएगा। और देखिए हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किस जिले में रानी अवंती बाई लोधी विश्वविद्यालय खोलने का निर्णय लिया गया है?
तो ये लिया गया है सागर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो अभी हाल ही में सागर डिस्ट्रिक्ट में भी रानी अवंतीबाई लोधी विश्वविद्यालय खोला जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा किस जिले में नया विधि महाविद्यालय खोलने का निर्णय लिया गया है? तो ये आगर मालवा में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अभी हाल ही में आगर मालवा में नया विधि महाविद्यालय खोलने का निर्णय लिया गया है, किसके द्वारा? हमारे मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य में नर्मदा जीवाश्म संग्रहालय की स्थापना की जा रही है? तो ये रालामंडल अभ्यारण्य में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश के रालामंडल अभ्यारण्य में नर्मदा जीवाश्म संग्रहालय की स्थापना की जा रही है। और देखिए बात करें हम यहाँ पर रालामंडल अभ्यारण्य की, तो ये हमारे मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में है? इंदौर शहर में है, ठीक है। ये किस डिस्ट्रिक्ट में है? इंदौर शहर में है। और ये हमारे मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य है। इसका क्षेत्रफल कितना है? लगभग 2.34 वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। तो इसका क्षेत्रफल कितना है? लगभग 2.34 वर्ग किलोमीटर है। इसी में नर्मदा जीवाश्म संग्रहालय भी स्थापित किया जा रहा है। और हमारे मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? तो ये नौरादेही अभ्यारण्य है। किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये सागर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। और इसका क्षेत्रफल कितना है? तो ये ग्यारह सौ चौरानवे, लगभग ग्यारह सौ चौरानवे दशमलव छः सात वर्ग किलोमीटर है। तो ये हमारे मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है, नौरादेही अभ्यारण्य। किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये सागर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। 1989 में की गई थी। चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य की बात करें, उत्तर प्रदेश के मुरैना डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य जो है हमारे मध्य प्रदेश के मुरैना डिस्ट्रिक्ट में है। हाल ही में उप मुख्यमंत्री श्री राजेंद्र शुक्ल ने वेस्ट टू एनर्जी प्लांट का शुभारंभ कहाँ किया है? तो ये रीवा डिस्ट्रिक्ट में किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अभी हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश के उप मुख्यमंत्री कौन है? राजेंद्र शुक्ल। हमारे मध्य प्रदेश में दो उप मुख्यमंत्री कौन कौन? एक तो राजेंद्र शुक्ल और एक जगदीश देवड़ा। तो राजेंद्र शुक्ल ने वेस्ट टू एनर्जी प्लांट का शुभारंभ जो है वो रीवा डिस्ट्रिक्ट में किया है। देखिए 1 से 2 मार्च 2024 को डेयरी, खाद्य पदार्थ, एग्रीकल्चर और धार्मिक पर्यटन के उद्योगों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इन्वेस्टर समिट का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये हमारे मध्य प्रदेश के उज्जैन डिस्ट्रिक्ट में किया जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। 1 से 2 मार्च 2024 को डेयरी, खाद्य पदार्थ, एग्रीकल्चर और धार्मिक पर्यटन के उद्योगों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया जाएगा। कहाँ पर? तो ये उज्जैन डिस्ट्रिक्ट में। क्वेश्चन है हमारा, देखिए हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा हमारे मध्य प्रदेश के किस विश्वविद्यालय में पीएम उषा योजना शुभारंभ किया गया है? तो ये बरकतुल्ला विश्वविद्यालय में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अभी हाल ही में बरकतुल्ला विश्वविद्यालय में हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा पीएम उषा योजना का शुभारंभ किया गया है। और बरकतुल्ला विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो ये भोपाल में है। इसकी स्थापना 1970 में की गई थी, ठीक है। और पीएम उषा योजना का फुल फॉर्म क्या है? प्रधानमंत्री उच्चतर शिक्षा अभियान, ठीक है। तो याद रखिएगा प्रधानमंत्री उच्चतर शिक्षा अभियान है पीएम उषा योजना का।
फुल फॉर्म। और बात करें देखिए यहाँ पर देवी अहिल्या विश्वविद्यालय कहाँ पर है, तो ये इंदौर में है। देवी अहिल्या विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी, तो ये उन्नीस में की गई थी, ठीक है। बात करें जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर है, तो ये जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में है। और जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी, ये भी उन्नीस में की गई थी, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश में दो कृषि विश्वविद्यालय है, एक तो जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जो कि जबलपुर में है, इसकी स्थापना उन्नीस में की गई थी, और एक है राजमाता विजया राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय, ये कहाँ पर है, ये ग्वालियर में है और इसकी स्थापना 2008 में की गई थी, ठीक है। तो राजमाता विजया राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर है, ग्वालियर में है, इसकी स्थापना 2008 में की गई थी। हमारे मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय है जो कि सागर डिस्ट्रिक्ट में है और इसकी स्थापना जो है ये 1946 में की गई थी, ठीक है। इसकी स्थापना 1946 में की गई थी। इस पहले इसका नाम सागर विश्वविद्यालय हुआ करता था, फिर उन्नीस सौ तिरासी में इसका नाम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय कर दिया गया, ठीक है, उन्नीस सौ तिरासी में। और इसके बाद 2008 में इस विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा प्राप्त हुआ था। और अभी हाल ही में पीएम उषा योजना का शुभारंभ कहां पर किया गया है, तो ये बरकतुल्ला विश्वविद्यालय भोपाल में किया गया है। प्रधानमंत्री जनमन आवास योजना के अंतर्गत देश का पहला आवास किस जिले में बनाया गया है, शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में बनाया गया है। और हाल ही में मध्य प्रदेश के कितने प्रत्याशी को राज्यसभा में निर्विरोध निर्वाचित किया गया है, तो ये पांच प्रत्याशी को। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर ए, जिसमें से एक महिला प्रत्याशी भी है, याद रखिएगा। तो ये कौन है, माया नारोलिया, कहाँ से है, ये नर्मदापुरम से है, ठीक है। तो इनका नाम याद रखिएगा। और हाल ही में 20 फरवरी से 26 फरवरी 2024 तक खजुराहो नृत्य समारोह का आयोजन कहाँ पर किया गया है, तो ये खजुराहो में किया गया है। खजुराहो हमारे मध्य प्रदेश के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में है। और ये कौन सा संस्करण है, तो ये पचासवां संस्करण है। पहला संस्करण कब हुआ था, 1975 में हुआ था इसकी शुरुआत। और हाल ही में South Asian travel and tourism exchange में MPTB यानी मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड को बेस्ट टूरिज्म स्टेट बोर्ड का अवार्ड दिया गया है। तो Madhya Pradesh tourism Madhya Pradesh tourism board की स्थापना कब हुई थी, ये 2017 में हुई थी, ठीक है। मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड की स्थापना कब हुई थी, 2017 में हुई थी। और देखिए मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई थी, तो ये 1978 में हुई थी, ठीक है, दोनों याद रखिएगा। और विश्व की पहली वैदिक घड़ी हमारे मध्य प्रदेश के किस शहर में स्थापित की जा रही है, तो ये उज्जैन में, ठीक है। और हमारे देश का पहला यूनिटी मॉल कहाँ पर बनेगा, तो ये भी उज्जैन में बनेगा। और हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा कक्षा एक से बारह तक के छात्रों के लिए सप्ताह में एक बार बैगलेस स्कूल दिवस की घोषणा की है, तो ये मध्य प्रदेश में, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए देश का पहला वीर भारत संग्रहालय मध्य प्रदेश के किस जिले में बनाया जाएगा, तो ये उज्जैन में बनाया जाएगा, ठीक है। देश का पहला वीर भारत संग्रहालय हमारे मध्य प्रदेश के उज्जैन डिस्ट्रिक्ट में बनेगा। और इस संग्रहालय का जो शिलान्यास है हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी के द्वारा एक मार्च को किया जाएगा, ठीक है। तो देश का पहला वीर भारत संग्रहालय कहाँ पर बनाया जा रहा है? ये उज्जैन में बनाया जा रहा है। नए लोकपाल कौन होंगे? तो ये होंगे जस्टिस श्री अजय मानिकराव खानविलकर, ठीक है। जस्टिस श्री अजय मानिकराव खानविलकर जी जो है वो हमारे देश के नए लोकपाल होंगे। और देखिए ये हमारे मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके हैं। कब से कब तक? तो ये 2013 से लेकर 2016 तक, ठीक है। 2013 से लेकर ये 2016 तक हमारे मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके हैं। कौन? जस्टिस श्री अजय मानिकराव खानविलकर। और सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश भी रह चुके हैं श्री अजय मानिकराव खानविलकर जी। ये अभी हमारे मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो ये है रवि विजय कुमार मलिमथ जी। ये one state one health policy को लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा होगा? तो ये हमारा मध्य प्रदेश होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में मध्य प्रदेश के सभी जिलों में साइबर तहसील परियोजना का शुभारंभ किसने किया है? तो ये हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अभी हाल ही में हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर कौन है? नरेंद्र मोदी। इन्होंने मध्य प्रदेश के सभी जिलों में साइबर तहसील परियोजना का शुभारंभ किया है, वो भी वर्चुअली तरीके से किया है। और अमित शाह हमारे मध्य प्रदेश के गृह मंत्री हैं, द्रौपदी मुर्मू हमारे देश की राष्ट्रपति है और मंगूभाई पटेल हमारे मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं। देखिए तेंदुओं की सबसे अधिक संख्या जो है वो हमारे मध्य प्रदेश में दर्ज की गई है और हमारे मध्य प्रदेश को तेंदुआ स्टेट भी कहा जाता है। तो हमारे मध्य प्रदेश में तेंदुओं की संख्या कितनी है? तो ये 3907 है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश में तेंदुओं की संख्या कितनी है? 3907 है। दूसरे नंबर पर आता है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में तेंदुओं की संख्या कितनी है? तो 1985 है, ठीक है। महाराष्ट्र में तेंदुओं की संख्या कितनी है? 1985 है। तीसरे नंबर पर आता है कर्नाटका। कर्नाटका में तेंदुओं की संख्या 1879 है, ठीक है। और चौथे नंबर पर आता है तमिलनाडु। तमिलनाडु में तेंदुओं की संख्या कितनी है? 1070 है। तो सबसे अधिक जो तेंदुओं की संख्या है वो हमारे मध्य प्रदेश में दर्ज की गई है, कितनी? उनचालीस सौ सात। हमारे मध्य प्रदेश को तेंदुआ स्टेट भी कहा जाता है। और बात करें टाइगर की, तो टाइगरों की संख्या कितनी है हमारे मध्य प्रदेश में? ये सात सौ पचासी है, ठीक है। टाइगरों की संख्या हमारे मध्य प्रदेश में सात सौ पचासी है और तेंदुओं की संख्या हमारे मध्य प्रदेश में उनचालीस सौ सात है। सात सौ पचासी टाइगरों के साथ हमारा मध्य प्रदेश टाइगर स्टेट भी कहा जाता है हमारे मध्य प्रदेश को। कोका कोला की बॉटलिंग शाखा हिंदुस्तान कोका कोला बेवरेजेज ने मध्य प्रदेश के किस जिले में दो विनिर्माण लाइनें स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो ये राजगढ़ जिले में, ठीक है। और इसमें इन्वेस्टमेंट कितना किया जाएगा? तो ये लगभग साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। और इसके पहले भी कोका कोला बेवरेजेज ने सन 2000 में, सन 2000 में 311 करोड़ रुपए का निवेश किया था। कहाँ पर? राजगढ़ जिले में, ठीक है। और हाल ही में मध्य प्रदेश की किन दो शहरों का चयन सिटीज़ 2.0 में किया गया है? तो ये जबलपुर और उज्जैन का। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी। और हाल ही में डॉक्टर अजीज़ कुरैशी जी का तिरासी साल की आयु में निधन हो गया है। इनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो ये राजनीति से है, ठीक है। ये किस पार्टी से बिलोंग करते थे? तो कांग्रेस से करते थे। और देखिए ये आ, हमारे देश में उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, ठीक है, और मिजोरम, तीन राज्यों के राज्यपाल भी रह चुके हैं। और इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो भोपाल जिले से है। इनका जन्म जो है वो भोपाल जिले में हुआ था। और देखिए अभी हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा एवं राष्ट्रीय लाइनमैन दिवस कब मनाया गया है? तो ये चार मार्च को मनाया गया है, ठीक है। और विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया जाता है? तो ये तीन मार्च को मनाया जाता है। किस राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने और महिला यात्रियों को सशक्त बनाने के लिए क्वीन ऑन द व्हील महिला बाइकिंग टूर शुरू की गई है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन बोर्ड के द्वारा। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी। और मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? 2017 में की गई थी। तो मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड के द्वारा आ, हमारे मध्य प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने और महिला यात्रियों को सशक्त बनाने के लिए क्वीन ऑन द व्हील महिला बाइकिंग टूर शुरू की गई है। और देखिए मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब की गई थी? ये 1978 में की गई थी, ठीक है। तो मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम की 1978 में और मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड की 2017 में। और हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने किस जिले के प्राणपुर में देश के पहले क्राफ्ट हैंडलूम टूरिज्म विलेज का लोकार्पण किया है? तो ये अशोक नगर में है, ठीक है। प्राणपुर गांव किस जिले में है? ये अशोक नगर में है। क्या है? छः मार्च को इसका लोकार्पण किया गया है, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। और हाल ही में मध्य प्रदेश के किस विद्युत गृह को फ्लाई एश के कुशल प्रबंधन के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये सतपुड़ा ताप विद्युत गृह सारनी जो कि बैतूल डिस्ट्रिक्ट में है, और श्री सिंगाजी ताप विद्युत गृह दुंगलिया जो कि खंडवा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। कहाँ पर है? खंडवा डिस्ट्रिक्ट में है। तो इन दोनों को फ्लाई एश के कुशल प्रबंधन के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। हाल ही में मास्को वुशु चैंपियनशिप 2024 में 48 किलोग्राम भार वर्ग में सतना की महिला खिलाड़ी सुश्री वैष्णवी त्रिपाठी ने कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है। तो वैष्णवी त्रिपाठी जी, इनका संबंध जो है वो किस खेल से है? ये है वुशु से, ठीक है। और ये किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो ये सतना डिस्ट्रिक्ट से है। और इन्होंने इन्होंने अभी हाल ही में मॉस्को वुशु चैंपियनशिप 2024 में 48 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है। और हाल ही में मध्य प्रदेश के किस जिले के रियावन लहसुन को जीआई टैग मिला है? तो ये रतलाम का है, रियावन लहसुन, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी। और देखिए रतलामी सेव को जीआई टैग कब दिया गया था? तो ये 2014-15 में दिया गया था, ठीक है। रतलामी सेव को कब दिया गया था? 2014-15 में दिया गया था जीआई टैग। और देखिए बालाघाट से भी दो उत्पादों को जीआई टैग मिल चुका है। कौन कौन से? तो एक तो है चिन्नौर चावल, ठीक है। चिन्नौर चावल को कब जीआई टैग मिला था? तो ये मिला था 2021-22 में, ठीक है। चिन्नौर चावल को 2021-22 में जीआई टैग प्रदान किया गया था। एक हैंडलूम साड़ियाँ, ठीक है, यहाँ की बालाघाट की हैंडलूम साड़ियों को भी जीआई टैग मिला है 2022-23 में, ठीक। और देखिए इंदौर के चमड़े के जो खिलौने हैं इनको भी जीआई टैग मिल चुका है। तो चमड़े के खिलौने को जीआई टैग कब दिया गया था? ये 2008-9 में दिया गया था, ठीक है, तो चमड़े के खिलौने कहाँ के हैं? ये इंदौर के हैं, इनको भी जीआई टैग मिल चुका है। और हाल ही में किस जिले के पर्यटन स्थल मड़ई की बायसन रिसोर्ट को देश का पहला फाइव ग्रीन लीफ रेटिंग प्रमाण पत्र मिला है? तो ये नर्मदापुरम की। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। हाल ही में नर्मदापुरम जिले के पर्यटन स्थल मड़ई की बायसन रिसोर्ट को देश का पहला फाइव ग्रीन लीफ रेटिंग प्रमाण पत्र मिला है। जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के आधार पर हमारे मध्य प्रदेश की पहली टाइगर सफारी भी कहाँ पर स्टार्ट की गई है? तो ये पचमढ़ी में स्टार्ट की गई है। और पचमढ़ी किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये नर्मदापुरम में है, ठीक है। तो याद रखिएगा, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के आधार पर हमारे मध्य प्रदेश की पहली टाइगर सफारी पचमढ़ी में स्टार्ट की गई है। और बात करें यहाँ पर मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड की, तो मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड की स्थापना 2017 में की गई थी, ठीक है। और मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना 1978 में की गई थी। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने मध्य प्रदेश से किसे वर्ष 2023 के संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ये श्री राजीव वर्मा, श्री अनूप जोशी और सुश्री कलापिनी कोमकली तीनों को। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अभी हाल ही में हमारे देश की राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने हमारे मध्य प्रदेश के तीन विभूतियों को वर्ष 2023 के लिए संगत संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया है। बात करें संगीत नाटक एकेडमी की, तो इसकी शुरुआत 1952 से हुई थी और इसमें पुरस्कार राशि कितनी दी जाती है? तो ये एक लाख रुपए दी जाती है, ठीक है। और देखिए राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय कहाँ पर है? तो ये न्यू दिल्ली में है। इसकी स्थापना 1959 में हुई थी। जवाहरलाल नेहरू मणिपुर नृत्य अकेडमी कहाँ पर है? तो ये इम्फाल में है। इसकी स्थापना 1954 में की गई थी। कथक केंद्र जो कि राष्ट्रीय कथक नृत्य संस्थान कहाँ पर है? ये न्यू दिल्ली न्यू दिल्ली में है। इसकी स्थापना 1964 में की गई थी। हाल ही में पशुपालन और डेयरी विभाग ने 21वीं पशुधन गणना में चरवाहों और उनके पशुधन की गिनती पर एक कार्यशाला का आयोजन कहाँ पर किया है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश के इंदौर में किया है, इंदौर शहर में किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अभी हाल ही में पशुपालन और डेयरी विभाग ने 21वीं पशुधन गणना में चरवाहों और उनके पशुधन की गिनती एक कार्यशाला का आयोजन किया गया है और ये इंदौर में किया गया है। और देखिए ये कार्यशाला का आयोजन हर पाँच वर्ष के बाद किया जाता है। इससे पहले इस कार्यशाला का आयोजन कहाँ पर कब किया गया था? तो ये 2019 में किया गया था। 2024 में इस कार्यशाला का आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? तो ये इंदौर में किया गया है। देखिए नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने उड़ान योजना, उड़ान की फुल फॉर्म क्या होती है? उड़े देश का आम नागरिक, ठीक है। तो उड़ान की फुल फॉर्म क्या है? उड़े देश का आम नागरिक योजना के तहत मध्य प्रदेश में किस शहर के हवाई अड्डे को विकसित करने की योजना की घोषणा की है? तो ये शिवपुरी, गुना दोनों डिस्ट्रिक्ट। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने उड़ान योजना के तहत मध्य प्रदेश के शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट और गुना डिस्ट्रिक्ट के हवाई अड्डों को विकसित करने की योजना की घोषणा की है। हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा पीएम श्री एयर एंबुलेंस सेवा का उद्घाटन किया गया है? तो ये मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अभी हाल ही में हमारी मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा पीएम श्री एयर एंबुलेंस सेवा का उद्घाटन किया गया है और ये उद्घाटन जो है हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी के द्वारा किया गया है। ठीक है, जो अभी हरदा में जो हादसा हुआ था उसके बाद हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने घोषणा की थी एक इमरजेंसी एयर एंबुलेंस सेवा शुरू की जाएगी, इसी के तहत ये सेवा शुरू की गई। मध्य प्रदेश के लोकायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो ये न्यायमूर्ति सत्येंद्र सिंह को। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश के नए लोकायुक्त बने हैं, ये है सत्येंद्र सिंह, ये है हमारे मध्य प्रदेश के पूर्व लोकायुक्त न्यायमूर्ति एन के गुप्ता। और देखिए हमारे मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? ये पीवी दीक्षित जी थे। और अभी हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने मध्य प्रदेश की लाडली बहना योजना के समान एक नई योजना की शुरुआत की है? तो ये छत्तीसगढ़ और दिल्ली दोनों ने। ठीक है, छत्तीसगढ़ ने जो है वो महतारी वंदना योजना की शुरुआत की है और मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना की शुरुआत दिल्ली द्वारा दी गई है। और यहाँ पर महिलाओं को एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे, अठारह वर्ष से अधिक उम्र की महिलाओं को एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे। लखनऊ में आयोजित बाईसवीं national junior under 22 federation cup athletics की दस हज़ार मीटर दौड़ में मध्य प्रदेश के विनोद सिंह ने कौन सा पदक जीता है? तो ये स्वर्ण पदक जीता है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अभी हाल ही में बाईसवीं national junior under 22 federation cup athletics का आयोजन कहां पर किया गया? तो ये लखनऊ उत्तर प्रदेश में किया गया। यहाँ पर हमारे मध्य प्रदेश के विनोद सिंह ने दस हजार मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीता है। कि हाल ही में कौशल विकास उत्कृष्टता केंद्र बांस वस्तु उत्पादन एवं प्रशिक्षण केंद्र का लोकार्पण कहाँ पर किया गया है? तो ये सुजालपुर में किया गया है। ठीक है, और सुजालपुर हमारे मध्य प्रदेश के शाजापुर डिस्ट्रिक्ट में है। और हाल ही में मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को किस जिले में स्थित भोजशाला मंदिर कमल मौला मस्जिद परिसर का वैज्ञानिक सर्वेक्षण करने का निर्देश दिया है? भोजशाला मंदिर और कमल मौलाना मस्जिद परिसर कहाँ पर है? तो ये धार डिस्ट्रिक्ट में है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर ए। और हाल ही में मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड ने किस देश में व्यापार उद्योग के लिए तैयार अपने आगामी रोड शो कार्यक्रम की घोषणा की है? तो ये स्टॉकहोम स्वीडन में। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी। अभी हाल ही में सीहोर जिले में राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास संस्थान का लोकार्पण किसने किया है? तो ये डॉक्टर वीरेंद्र कुमार और श्री नारायण सिंह कुशवाहा दोनों ने। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। बात करें यहाँ पर डॉक्टर वीरेंद्र कुमार की, तो ये हमारे देश के केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री हैं। और बात करें श्री नारायण सिंह कुशवाहा जी की, तो ये हमारे देश के सामाजिक न्याय एवं दिव्यांगजन कल्याण मंत्री हैं। और हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग एकेडमी की शूटर रुबीना फ्रांसिस ने पैरा शूटिंग वर्ल्ड कप में कौन सा पदक जीता है? तो ये कांस्य पदक जीता है। ठीक है, तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी। और ये 10 मीटर एयर राइफल में जीता है इनके द्वारा, ठीक है, इंडिविजुअल।
और रुबीना फ्रांसिस कहाँ से है? तो ये जबलपुर डिस्ट्रिक्ट से है और इनको हमारे मध्य प्रदेश का दो हज़ार बाईस में मध्य प्रदेश गौरव सम्मान से भी सम्मानित किया गया था। और हाल ही में पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा और पीएम श्री धार्मिक पर्यटन हेली सेवा का शुभारंभ किन दो पर्यटन स्थानों के बीच किया गया है? तो ये महाकालेश्वर और ओमकारेश्वर। तो इनका आंसर हो जाएगा था ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अभी हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा और पीएम श्री धार्मिक पर्यटन हेली सेवा का शुभारंभ किया है। किन दो पर्यटन स्थानों के बीच? ये महाकालेश्वर और ओमकारेश्वर। मंडलीय अनुसंधान परीक्षण सुविधा का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो ये सीहोर में किया गया है, ठीक है। और तटीय अनुसंधान प्रयोगशाला का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो ये विशाखापट्टनम में किया गया है, ठीक है। अगर बात करें तटीय अनुसंधान प्रयोगशाला का उद्घाटन तो ये किया गया है विशाखापट्टनम में। और वायुमंडलीय अनुसंधान परीक्षण सुविधा का शुभारंभ कहाँ पर किया गया है? तो ये आ, का किया गया है सीहोर डिस्ट्रिक्ट में। हाल ही में मध्य प्रदेश कैबिनेट ने कितने करोड़ रुपए की केन बेतवा लिंक परियोजना को स्वीकृति दे दी है? तो ये चौबीस हजार दो सौ तिरानवे करोड़। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी। और जो केन बेतवा लिंक परियोजना है ये हमारे मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, ठीक है, हमारे मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। और हाल ही में अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने P M J V K, इसकी फुल फॉर्म क्या है? प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम योजना के तहत किस विश्वविद्यालय में जैन अध्ययन केंद्र की स्थापना वाली परियोजना को मंजूरी दी है? तो ये देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर में। इसका आंसर क्या हो गया था? Option number B. Doctor Hari Singh Gour विश्वविद्यालय हमारे मध्य प्रदेश के सागर डिस्ट्रिक्ट में है। ये हमारे मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय है, ठीक है। इसको केंद्रीय विश्वविद्यालय का भी दर्जा प्राप्त है। 2008 में से केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा मिला था। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय आदिवासी विश्वविद्यालय अमरकंटक में है। अमरकंटक हमारे मध्य प्रदेश के अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में है। जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो ये जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में है। हमारे मध्य प्रदेश में दो कृषि विश्वविद्यालय है, ठीक है। एक तो जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जो कि जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में है, और एक राजमाता विजय राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय है जो कि ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में है। तो हाल ही में मध्य प्रदेश के किस शहर में सातवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2024 का आयोजन किया गया है? तो ये इंदौर में। और हाल ही में all India inter university karate championship 2023-24 में मध्य प्रदेश राज्य कराटे एकेडमी ने कौन सा पदक जीता है? तो ये स्वर्ण पदक जीता है। और हाल ही में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने किस शहर में स्थित गोलघर स्मारक का लोकार्पण किया है? तो गोलघर स्मारक कहाँ पर स्थित है? ये भोपाल में स्थित है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी। और हाल ही में यूनेस्को ने मध्य प्रदेश के कितने दर्शनीय स्थलों को अपनी अस्थायी सूची में शामिल किया है? तो ये छह दर्शनीय स्थलों को, कौन कौन से? ग्वालियर का किला, धमनार का ऐतिहासिक समूह, भोजेश्वर महादेव मंदिर, चंबल घाटी के रॉक कला स्थल और खूनी भंडारा, ठीक है, और रामनगर मंडला का भगवान स्मारक। और देखिए बात करें हम यहाँ पर यूनेस्को की, तो इसकी full form United Nation Education Scientific and Culture Organisation होती है।
इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 को की गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस में है, ठीक है, पेरिस फ्रांस में है। और इसके अभी हेड कौन है, ये है ऑड्रे अजोले। और देखिए हमारे मध्य प्रदेश में तीन स्थल, ठीक है, तीन स्थल जो है ये यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल है, ठीक है। कौन कौन से? एक तो खजुराहो के मंदिर जिनको 1986 में शामिल किया गया था, एक है सांची सांची स्तूप जिसको 1989 में शामिल किया गया था, और एक है भीमबेटका की गुफाएं जिनको 2003 में शामिल किया गया था, ठीक है, 2003 में शामिल किया गया था। 18 मार्च 2024 से मध्य प्रदेश में आदिवासियों के पारंपरिक पर्व भगोरिया हाट की शुरुआत हो चुकी है। यह किस समुदाय का प्रमुख पर्व है? तो ये भील समुदाय का प्रमुख पर्व है, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी। और हाल ही में मध्य प्रदेश के किस जिले के शरद पगारे को साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ये खंडवा डिस्ट्रिक्ट से है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो ये है शरद पगारे जी, इनको अभी हाल ही में साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा। और इनके किस उपन्यास के लिए? तो ये गुलारा बेगम उपन्यास के लिए इनको सम्मानित किया जाएगा। देखिए शरद पगारे जी को वर्ष 2020 का व्यास सम्मान से भी सम्मानित किया गया था, ठीक है। तो शरद पगारे जी को जो बिरला फाउंडेशन के द्वारा व्यास सम्मान दिया जाता है, 2020 का व्यास सम्मान से भी सम्मानित किया गया था शरद पगारे जी को। और किस उपन्यास के लिए व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया था? पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी के लिए ये व्यास सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया था। ऑल इंडिया ओपन शतरंज प्रतियोगिता में 18 वर्षीय ओजस्व सिंह चैंपियन बने हैं। इनका संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट से है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अभी हाल ही में न्यू दिल्ली में ऑल इंडिया ओपन शतरंज प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इसमें हमारे मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले के 18 वर्षीय ओजस्व सिंह चैंपियन बने। हाल ही में मध्य प्रदेश हॉकी खिलाड़ी विवेक सागर को छठे हॉकी इंडिया वार्षिक पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। इनका संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो ये नर्मदापुरम से है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी। और हाल ही में मध्य प्रदेश के पूर्व हॉकी प्रशिक्षक अशोक कुमार को किस सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये major Dhyanchand life time achievement award award 2023 से सम्मानित किया गया है। एनसीसी यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो ये सौम्या नायर ने। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। और मध्य प्रदेश के किस जिले में भूत मेला का आयोजन किया जाता है? तो ये बैतूल डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी। और बैतूल डिस्ट्रिक्ट के मलाजपुर गांव में इस मेले का आयोजन किया जाता है। और हाल ही में पेप्सिको इंडिया ने मध्य प्रदेश के किस जिले में एक फ्लेवर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये उज्जैन डिस्ट्रिक्ट में। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में नेशनल ज्यूडिशियल एकेडमी भोपाल का डायरेक्टर किसे नियुक्त किया गया है? तो ये जस्टिस अनिरुद्ध बोस जी को अभी हाल ही में नेशनल ज्यूडिशियल एकेडमी भोपाल का डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। और जस्टिस सत्येंद्र सिंह जी की बात करें तो ये हमारे मध्य प्रदेश के लोकायुक्त नियुक्त किए गए हैं। और ये कौन से नंबर के लोकायुक्त हैं हमारे मध्य प्रदेश के? तो ये एट्थ नंबर के है, ठीक है। रवि विजय कुमार मलिमत हमारे मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश हैं मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के।
अनुपम राजन हमारे मध्य प्रदेश मुख्य निर्वाचन हमारे मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग अधिकारी हैं। अनुपम राजन हमारे मध्य प्रदेश के मुख्य निर्वाचन अधिकारी है और हमारे मध्य प्रदेश के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो ये है बसंत प्रताप सिंह। और इसके बाद देखा था राष्ट्रीय तानसेन सम्मान के बारे में, तो इसकी स्थापना 1980 में हुई थी और 2022 का किसे मिला है? ये गणपति भट्ट को मिला है। और राष्ट्रीय तुलसी सम्मान की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी और 2020 का राष्ट्रीय तुलसी सम्मान तिलक राम पैदराम को मिला है। इसके बाद रामसर साइट देखी थी तो हमारे मध्य प्रदेश में चार रामसर साइट है और हमारे देश में 80 रामसर साइट है। एक भोज वेटलैंड, साक्ष्य सागर झील और सिरपुर तालाब और यशवंत सागर। हजेला के बारे में देखा, ये घुड़सवारी प्लेयर है और ये कहाँ से है? इंदौर से है। इसके बाद राजू सिंह जी, ये भी घुड़सवारी प्लेयर है, ये कहाँ से है? भोपाल से है और इनको विक्रम पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया था। फिर हमने शेफाली चौरसिया की बात की थी, ये कहाँ से है? मंडला से है, ठीक है। और इन्होंने जो कतर में फीफा वर्ल्ड कप हुआ था 2022 में, तो वहाँ पर ओपनिंग सेरेमनी में गायिका के रूप में परफॉर्मेंस दिया था। प्राची यादव, इनको अभी हाल ही में अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। ये पैरा कैनोइंग प्लेयर है, कहाँ से है? ग्वालियर से है। और रुबीना फ्रांसिस, ये पैरा शूटिंग प्लेयर है और कहाँ से है? जबलपुर से है। इसके बाद लता मंगेशकर पुरस्कार देखा था हमने, तो ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? गायन के क्षेत्र में दिया जाता है। और 2022 का उत्तम सिंह को मिला था और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसके बाद राष्ट्रीय देवी अहिल्या सम्मान देखा था 2020 का मालिनी अवस्थी को मिला है। ये लखनऊ से है, लोक गायिका है और इसमें पुरस्कार राशि पाँच लाख रुपए। स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी। इसके बाद सरज जोशी सम्मान जो है, इसमें 2021 का श्री राम परिहार को मिला है। इसकी स्थापना 1992 में, पुरस्कार राशि पाँच लाख रुपए। फिर इसके बाद हमने देखा था राष्ट्रीय महात्मा गांधी सम्मान किसे मिला है, तो ये मिला है 2021-22 का ग्रामीण विकास विज्ञान समिति को और ये कहाँ पर है? ये जोधपुर में है, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखिएगा। इसकी स्थापना 1995 में की गई थी। इसमें पुरस्कार राशि 20 लाख रुपए दी जाती है। और इसके बाद राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान की बात करें तो 2022 का किसे मिला है? धर्मेंद्र को मिला है, ठीक है। धर्मेंद्र अभिनेता है, ये मुंबई से है। और 2021 का विवेक रंजन अग्निहोत्री को मिला था, ये डायरेक्टर है, ठीक है। और ये कहाँ से? ग्वालियर से है। इसकी स्थापना 1997 में की गई थी। पुरस्कार राशि इसमें 5 लाख रुपए दी जाती है। इसके बाद देखा था हमने कृषक लहरी बाई कहाँ से है? डिंडोरी से है। और किस जनजाति से है? बैगा जनजाति से है। और देखिए इनको 2021-22 का पादप जीनोम संरक्षण किसान सम्मान से भी सम्मानित किया था। और देखिए ये मिलेट्स एम्बेसडर भी घोषित किया गया है इनको, किसको? लहरी बाई को। मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखिएगा। किस डिस्ट्रिक्ट से है? डिंडोरी से है। किस जनजाति से है? बैगा जनजाति से है। आशुतोष राणा की बात करें तो इनको 2020 का मध्य प्रदेश साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया है, ठीक है। किस डिस्ट्रिक्ट से है? नरसिंहपुर से है।
और किस उपन्यास के लिए इनको सम्मानित किया है? राम राज्य के उपन्यास के लिए इनको सम्मानित किया है। इसके बाद देखिए हमने सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम रिपोर्ट 2020 डिस्कस की थी। इसमें जो शिशु मृत्यु दर है, हमारे देश की बात करें तो हमारे देश में शिशु मृत्यु दर कितनी है? ये 28 है, ठीक है। 2019 में 30 थी, अब 30 से दो घटकर 28 हो गई है। और हमारे मध्य प्रदेश में कितनी है? तिरतालीस है। सबसे अधिक हमारे मध्य प्रदेश में ही शिशु मृत्यु दर है, न्यूनतम केरल में है। इसके बाद देखा था हमने मातृ मृत्यु अनुपात देखा था, तो हमारे मध्य प्रदेश में मातृ मृत्यु अनुपात कितना है अभी 2018 से 2020 तक, ये 171 है। इसके बाद हमने कुल प्रजनन दर की बात करें तो हमारे मध्य प्रदेश में कुल प्रजनन दर कितनी है? 2.6 है, ठीक है, 2.6 है कुल प्रजनन दर। हमारे देश में कितनी है कुल प्रजनन दर? 2.0 है, सबसे अधिक बिहार में है 3.0, ठीक है। और सबसे कम कहाँ पर है? न्यू दिल्ली, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल। कितनी है यहाँ पर? 1.4 है। देखिए अगर पॉपुलेशन में स्टेबिलिटी लाना है तो प्रजनन दर कितनी होनी चाहिए? 2.1 होनी चाहिए। इसके बाद हमने जन्म के समय लिंगानुपात देखा था, तो देखिए जन्म के समय लिंगानुपात की बात करें तो हमारे देश में 907 है, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश में कितना है? तो ये है 919 जन्म के समय लिंगानुपात। सबसे अधिक कहाँ? केरल में है नौ सौ चौहत्तर, और सबसे कम कहाँ पर है? ये उत्तराखंड में है 844। हाल ही में किस संस्थान ने ट्रांसपेरेंट सेरामिक बनाया है जिससे देश में पहला I R card बनाया जाएगा? तो ये आर आर केट ने। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आर आर केट ने अभी हाल ही में ट्रांसपेरेंट सेरामिक बनाया है जिससे देश में पहला I R card बनाया जाएगा। ये आर आर केट कहाँ पर है? ये इंदौर में है। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Raja Ramanna centre for advance technology. और आई I am institute और आई I T institute भी कहाँ पर है हमारे मध्य प्रदेश में? तो ये इंदौर में है। और हमारा मध्य प्रदेश का इंदौर शहर एकमात्र ऐसा शहर है जहां पर आई I am और आई I T दोनों इंस्टीट्यूट है, ठीक है। और आपको पता होगा अभी आई I T के निदेशक किसे बनाया गया है? तो ये है के सिवान। और याद रखिएगा के सिवान जो है इसरो के पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं, ठीक है। बात करें आई I S E R की, तो ये कहां पर है? ये भोपाल में है। Raja Ramanna centre for advance technology की, यानी राजा रमन्ना प्रगत प्रौद्योगिकी केंद्र, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? ये 19 फरवरी उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी। इसका मुख्यालय इंदौर में है हमारे मध्य प्रदेश में। और इसके अभी निदेशक कौन है? डॉक्टर शंकर वी नाखे है, ठीक है। इसके निदेशक कौन है? डॉक्टर शंकर वी नाखे है। और एशिया का प्रथम एवं विश्व का तीसरा लेजर अनुसंधान केंद्र कौन सा है? तो ये भी आर आर केट है, यानी Raja Ramanna centre for advance technology. फिर इसके बाद देखा था हमने देश का पहला जियोलॉजिकल पार्क हमारे मध्य प्रदेश के किस जिले में बनाया जाएगा? तो ये जबलपुर के लम्बेटा में बनाया जाएगा। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी। फिर इसके बाद देखा था राष्ट्रीय कालिदास सम्मान, तो इसमें पुरस्कार राशि पाँच लाख रुपए दी जाती है और ये चार क्षेत्रों में दिया जाता है। शास्त्रीय संगीत, शास्त्रीय नृत्य, रूपंकर कलाएं और रंगकर्म के क्षेत्र में दिया जाता है। राष्ट्रीय कालिदास सम्मान की स्थापना कब हुई थी? तो ये नाइनटीन एटी एटी वन में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। तो मध्यप्रदेश कैरम एसोसिएशन के द्वारा आयोजित इक्यावनवीं राष्ट्रीय कैरम चैंपियनशिप में महिला कैरम चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है? तो ये रश्मि कुमारी ने जीता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और ये है रश्मि कुमारी, और इन्होंने अभी हाल ही में हमारे मध्यप्रदेश कैरम एसोसिएशन के द्वारा आयोजित इक्यावनवीं राष्ट्रीय कैरम चैंपियनशिप में बारहवीं बार, ठीक है, कौन सी बार, बारहवीं बार महिला कैरम चैंपियनशिप का खिताब जीता है। तो इक्यावनवीं राष्ट्रीय कैरम चैंपियनशिप का आयोजन किसके द्वारा किया गया? ये हमारे मध्यप्रदेश कैरम एसोसिएशन के द्वारा आयोजित किया गया। इसमें रश्मि कुमारी ने बारहवीं बार, ठीक है, बारहवीं बार ये खिताब जीत लिया है महिला कैरम चैंपियनशिप का। रश्मि कुमारी जो है ये ओ एन जी सी, ठीक है, ओ एन जी सी में मुख्य प्रबंधक के पद पर कार्यरत है अभी रश्मि कुमारी जी। और बात करें ओ एन जी सी की, तो देखिए ओ एन जी सी की फुल फॉर्म क्या होती है? Oil and natural gas corporation. इसकी स्थापना कब हुई थी? ये चौदह अगस्त, ठीक है, चौदह अगस्त 1956 में इसकी स्थापना की गई थी। महारत्न कंपनी का दर्जा कब प्राप्त हुआ था? 2010 में प्राप्त हुआ था, ठीक है। ओएनजीसी को महारत्न कंपनी का दर्जा 2010 में प्राप्त हुआ था। और भेल और गेल को कब प्राप्त हुआ था? 2013 में प्राप्त हुआ था, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ये देहरादून में है, इसका हेडक्वार्टर देहरादून में है। और इसके अभी चेयरमैन एंड सीईओ कौन है? अरुण कुमार सिंह है, ठीक है। तो ओएनजीसी के चेयरमैन एंड सीईओ कौन है? अरुण कुमार सिंह है। किस जिले की हेमलता शर्मा को अंतर्राष्ट्रीय साहित्य सेतु सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ये है आगर मालवा की। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अभी हेमलता शर्मा जी, ये है हेमलता शर्मा जी, इनका संबंध है आगर मालवा से और इनको 2023 का अंतर्राष्ट्रीय साहित्य सेतु सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया था। किस देश के द्वारा सम्मानित किया गया था? तो ये ब्रिटेन के द्वारा सम्मानित किया गया था, ठीक है। ब्रिटेन की संसद ने इनको यह सम्मान दिया है। और देखिए बात करें हम जिलों की, तो देखिए आगर मालवा जो है हमारे मध्य प्रदेश का इक्यावनवा जिला है, ठीक है। निवाड़ी हमारे मध्य प्रदेश का बावनवा जिला है, मऊगंज हमारे मध्य प्रदेश का तिरपनवा जिला है और पांडुरना हमारे मध्य प्रदेश का चौवनवा जिला है। अच्छा, पचपनवा जिला कौन सा है हमारे मध्य प्रदेश का? तो ये मैहर है, ठीक है। और आगर मालवा की बात करें तो ये किस जिले से अलग होकर बना था? शाजापुर जिले से अलग होकर बना था। कब बना था? 2013 में बना था, ठीक है। कब बना था? 2013 में। निवाड़ी जिले की, तो ये किस जिले से अलग होकर बना था? टीकमगढ़ जिले से अलग होकर बना था। कब बना था? तो ये 2018 में बना था, ठीक है। और इसके बाद मऊगंज जो है वो रीवा जिले से अलग होकर बना है, पांडुरना छिंदवाड़ा जिले से अलग होकर बना है और मैहर सतना डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना है। और ये कब बने हैं? तो ये बने हैं 2023 में, ठीक है। तीनों डिस्ट्रिक्ट का गठन हुआ इसमें मऊगंज, पांडुरना और मैहर। मऊगंज जिला कब बना था? तो इसकी डेट याद रखिएगा 13 अगस्त, ठीक है, 13 अगस्त तेईस में बना था। और जो पांडुरना और मेहर है, इन जिलों का गठन कब किया गया था? दोनों का, तो ये किया गया था 5 अक्टूबर 2023 में इन जिलों का गठन किया गया था। ठीक है, 2013 में भी हमारे मध्य प्रदेश में चुनाव थे, 2018 में भी मध्य प्रदेश में चुनाव थे और 2023 में भी मध्य प्रदेश में चुनाव हुए हैं। तो याद रखिएगा, जब जब चुनाव हुए हैं हमारे मध्य प्रदेश में तब तब जिलों का गठन हुआ है। अगर आप इसके पहले भी हो गए, 2013 के पहले 2008 में हमारे मध्य प्रदेश में चुनाव थे, उस टाइम भी हमारे मध्य प्रदेश में दो जिलों का गठन हुआ था। कौन कौन से? एक तो अलीराजपुर का और एक सिंगरौली का। ठीक है, अलीराजपुर जो है वो हमारे मध्य प्रदेश में झाबुआ डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना था और जो सिंगरौली है वो सीधी डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना था, दोनों 2008 में। भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी बन गई है? तो ये सांची बन गई है। Solar man of India Chetan Singh Solanki, ये हमारे मध्य प्रदेश में सोलर एनर्जी के ब्रांड एम्बेसडर भी है और इनको सोलर गांधी के नाम से भी जाना जाता है। अप्रैल 2023 को भारत सरकार द्वारा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो ये 133वीं जयंती मनाई गई है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को जो जन्म है वो 14 अप्रैल, ठीक है, 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था और इनका जो निधन है वो 6 दिसंबर 1956 को हुआ था। ठीक है, इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो ये हमारे मध्य प्रदेश के महू में हुआ था, जिसका नाम अभी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर नगर कर दिया गया है। और इनका जो निधन है वो मुंबई में हुआ था और इनकी समाधि का नाम चैत्य भूमि है, जो कि कहाँ पर है? तो ये मुंबई में है। और इनको भारत रत्न कब प्रदान किया गया था? तो ये 1990 में इनको भारत रत्न मिला था। ये भारत में पहली बार किस राष्ट्रीय उद्यान में यूरेशियन ओटर यानी उदबिलाव को रेडियो टैग किया गया है? तो ये सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, देखिए अभी भारत में पहली बार सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में यूरेशियन ओटर, जिसे हम उदबिलाव भी कहते हैं, तो इसको रेडियो टैग किया गया है। और देखिए बात करें हम यहाँ पर सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान की, ये तो ये किस डिस्ट्रिक्ट में है? नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में है। इसकी स्थापना कब की गई थी? ये 1981 में इसकी स्थापना की गई थी। इसे प्रोजेक्ट टाइगर में 1999 में शामिल किया गया था। और इसके बीचों बीच से कौन सी नदी प्रवाहित होती है? तो देनवा नदी प्रवाहित होती है। ठीक है, इसके बीचों बीच से कौन सी नदी प्रवाहित होती है? देनवा नदी प्रवाहित होती है। और यहाँ पर देखिए सर्वाधिक कृष्ण मृग और गौर पशु पाए जाते हैं। ठीक है, कृष्ण मृग और गौर पशु का किस राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं? तो ये सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं। और देखिए हमारे मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था? तो ये कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान था। ठीक है, पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है हमारे मध्य प्रदेश का? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है। किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये मंडला और बालाघाट दोनों डिस्ट्रिक्ट में है। ठीक है, इसकी स्थापना कब की गई थी? ये 1955 में इसकी स्थापना की गई थी। और इसे प्रोजेक्ट टाइगर में जो है वो आ, कब शामिल किया गया था? तो ये सेवेंटी फोर, नाइनटीन सेवेंटी फोर में इसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था। और प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल होने वाला ये हमारे मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान भी है। और देखिए यहाँ से तीन नदियाँ प्रवाहित होती, कौन कौन सी? एक तो बंजर, एक हॉलो और एक सुरपन। ठीक है, तो यहाँ से तीन नदियाँ प्रवाहित होती है, बंजर, हॉलो और सुरपन।
और जो ब्रेडरी प्रजाति का बारहसिंगा है वो इसी राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है, ठीक है। और देखिए भारत का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान जिसने अपना शुभंकर यानी मैस्कॉट जारी किया था 2017 में, तो ये इसी राष्ट्रीय उद्यान में जारी किया गया था। और शुभंकर का नाम क्या था? भूर सिंह द बारहसिंगा, ठीक है, भूर सिंह द बारहसिंगा। और इसको डिजाइन रोहन चक्रवर्ती ने किया था। बात करें यहाँ पर माधव राष्ट्रीय उद्यान की, तो ये हमारे मध्य प्रदेश के शिवपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, ठीक है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? 1858 में इसकी स्थापना की गई थी, उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना की गई थी। इसके बीचों बीच से कौन सी नदी प्रवाहित होती है? तो इसके बीचों बीच से मनिहार नदी प्रवाहित होती है, ठीक है। इसके बीचों बीच से मनिहार नदी प्रवाहित होती है। और देखिए यह राष्ट्रीय उद्यान जो है वो किस हाईवे पर है? तो 46 एन एच 46 पर है, ठीक है। नेशनल हाईवे एन एच 46 पर है। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? माधव राष्ट्रीय उद्यान है। और यहाँ पर देखिए साक्ष्य सागर झील भी है, माधव राष्ट्रीय उद्यान में ही साक्ष्य सागर झील है, जिसे 2023 में जो है हमारे मध्य प्रदेश की दूसरी रामसर साइट घोषित किया गया था। हमारे मध्य प्रदेश में कितनी रामसर साइट है? तो 4 रामसर साइट है, ठीक है। और हमारे देश में 80 रामसर साइट है। और देखिए माधव राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक तेंदुआ पाया जाता है, ठीक है। तो सर्वाधिक तेंदुआ कहाँ पर पाया जाता है? ये माधव राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। माधव राष्ट्रीय उद्यान जो है वो प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा। हमारे मध्य प्रदेश के कितने राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है? तो ये 7 राष्ट्रीय उद्यान जो है वो प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है। और सातवां टाइगर रिजर्व कौन सा है हमारे मध्य प्रदेश का? तो ये वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व है। और देखिए बात करें यहाँ पर बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की, तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान हमारे मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में है? उमरिया डिस्ट्रिक्ट में है। इसे राष्ट्रीय उद्यान कब घोषित किया गया था? तो ये 1968 में इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। और इसे प्रोजेक्ट टाइगर में कब शामिल किया गया था? ये उन्नीस सौ तिरानवे में इसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था, ठीक है। और इसके बीचों बीच से कौन सी नदी प्रवाहित होती है? तो चरण गंगा जो है इसके बीचों बीच से प्रवाहित होती है। कौन सी नदी? चरण गंगा नदी। और 72 पहाड़ियों से घिरा राष्ट्रीय उद्यान भी कौन सा है? तो ये बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान ही है, ठीक है। और देखिए भगवान विष्णु की लेटी हुई प्रतिमा भी कहाँ पर है? तो ये बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में ही है। और सर्वाधिक मात्रा में बांस की जो प्रजातियां है वो किस राष्ट्रीय उद्यान में पाई जाती है? तो ये बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में ही पाई जाती है। हाल ही में संगीत नाटक एकेडमी द्वारा आयोजित शक्ति संगीत और नृत्य समारोह का समापन कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है हरिसिद्ध मंदिर उज्जैन में, ठीक है। हरिसिद्ध मंदिर उज्जैन में अभी हाल ही में शक्ति संगीत और नृत्य महोत्सव का समापन हुआ है। देखिए बात करें यहाँ पर हम शक्ति संगीत और नृत्य महोत्सव की, एकेडमी के द्वारा आयोजित किया जा रहा है, तो ये संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा आयोजित किया जा रहा है। और इसका जो उद्घाटन है वो कहाँ से हुआ था? कामाख्या मंदिर गुवाहाटी से हुआ था। कब हुआ था? 9 अप्रैल को हुआ था, ठीक है। और 17 अप्रैल को इसका समापन हुआ है, कहाँ से? हरिसिद्ध मंदिर उज्जैन से हुआ। हरित ऋण योजना के अंतर्गत वृक्षारोपण में कौन सा राज्य अग्रणी है जिसने वृक्षारोपण हरितीकरण कार्यों के लिए नौ हेक्टेयर निम्नीकृत वन भूमि स्वीकृत की है? तो ये हमारा मध्य प्रदेश है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए हमारे मध्य प्रदेश ने वृक्षारोपण हरितीकरण कार्यों के लिए नौ सौ चौवन हेक्टेयर निम्नीकृत वन भूमि स्वीकृत की है। देखिए भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 में हमारे मध्य प्रदेश की बात करें हम तो वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार मध्य प्रदेश का वन क्षेत्र सतहत्तर हजार चार सौ बयानबे दशमलव छः जीरो वर्ग किलोमीटर वन है, जो कि प्रदेश के कुल क्षेत्रफल का पच्चीस दशमलव एक चार प्रतिशत भाग वनों का है, जबकि भारत की वन भूमि का लगभग दस दशमलव आठ प्रतिशत हिस्सा मध्य प्रदेश में है। और मध्य प्रदेश में कुल वन क्षेत्र में पिछली रिपोर्ट की तुलना में दस दशमलव एक एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र की वृद्धि हुई है। वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार मध्य प्रदेश का वन क्षेत्र जो था वो कितना था? तो ये सत्तर हजार चार सौ बयासी दशमलव चार नौ वर्ग किलोमीटर था। और वन सर्वेक्षण 2021 में मध्य प्रदेश के 50 जिलों को शामिल कर रिपोर्ट तैयार की गई है। इस वन रिपोर्ट में 50 जिलों को शामिल किया गया है, ठीक है। तो देखिए हमारे मध्य प्रदेश में इक्यावनवा जिला कौन सा था? तो ये आगर मालवा था। किस जिले से अलग होकर बना था? तो ये बना था शाजापुर से अलग होकर, ठीक है। तो देखिए जब ये रिपोर्ट तैयार की गई है अभी, उसमें जो शाजापुर डिस्ट्रिक्ट है उसका जो वन क्षेत्र निकाला गया है वो अविभाजित शाजापुर का निकाला गया है, उसमें आगर मालवा भी इंक्लूड है। तो हाल ही में किस शहर के युवा फिल्मकार सुदीप सोहनी की डॉक्यूमेंट्री फिल्म यादों में गणगौर अमेरिका के ओटीटी प्लेटफॉर्म हेरिटेज ब्रॉडकास्टिंग पर रिलीज हुई है? तो ये खंडवा डिस्ट्रिक्ट के है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अभी हाल ही में खंडवा डिस्ट्रिक्ट के जो युवा फिल्मकार है सुदीप सोहानी जी, तो इनकी जो एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म है यादों में गणगौर, ये अमेरिका के ओटीटी प्लेटफॉर्म हेरिटेज ब्रॉडकास्टिंग पर रिलीज हुई है। देखिए भारतीय नौसेना के नए प्रमुख कौन होंगे? तो ये होंगे दिनेश कुमार त्रिपाठी जी। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर ए। और ये है दिनेश कुमार त्रिपाठी जी, ये भारतीय नौसेना के नए प्रमुख होंगे। और ये रीवा सैनिक स्कूल जो जो कि हमारे मध्य प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल है, वहाँ से अध्ययनरत हैं। और अभी हमारे देश के नौसेना प्रमुख कौन है? ये है आर हरि कुमार। ये 30 अप्रैल को रिटायरमेंट हो, हो रहे हैं। उसके बाद भारतीय नौसेना के नए प्रमुख कौन बनेंगे? दिनेश कुमार त्रिपाठी। हमारे वायुसेना प्रमुख कौन है अभी? विवेक राम चौधरी है। और थल सेना प्रमुख कौन है? जनरल मनोज पांडे है, ठीक है। और हमारे देश के सीडीएस, ठीक है, सीडीएस कौन है? तो ये है अनिल चौहान। नौसेना अध्यक्ष कौन है? दिनेश कुमार त्रिपाठी। वायुसेना अध्यक्ष कौन है? विवेक राम चौधरी। थल सेना अध्यक्ष कौन है? तो यह जनरल मनोज पांडे जी। और नेवी डे कब मनाया जाता है? 4 दिसंबर को मनाया जाता है। एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है? 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। और थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? 15 जनवरी को मनाया जाता है। और देखिए अभी हाल में प्राची यादव ने एसीसी पैराकेनो एशियाई चैंपियनशिप 2024 में स्वर्ण पदक जीता है, दो स्वर्ण पदक जीते हैं। तो यह चैंपियनशिप कहाँ पर आयोजित हुई थी? टोक्यो जापान में आयोजित हुई थी। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अभी हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले की Para canoe player Prachi Yadav ने एसीसी पैरा कैनो एशियाई चैंपियनशिप 2024 में दो स्वर्ण पदक जीते हैं, ठीक है। और यह चैंपियनशिप कहाँ पर आयोजित हुई थी? टोक्यो जापान में आयोजित हुई है। ये है प्राची यादव जी, इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट से है। इनको 2020 में हमारी मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा विक्रम पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और 2023 का इनको अर्जुन पुरस्कार भी मिला है अभी हाल ही में, ठीक है। चाइना के हांगझू में 2023 में एशियन गेम्स हुए थे, उसमें भी इन्होंने दो पदक जीते थे, एक स्वर्ण पदक जीता था और एक रजत पदक जीता था। और 23 अप्रैल 2024 को पृथ्वी दिवस मनाने के लिए भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी कहाँ पर स्थापित की गई है? तो ये न्यू दिल्ली में स्थापित की गई है, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी। और देश की आ, सबसे पहली वैदिक घड़ी कहाँ पर स्थापित की गई है? तो ये उज्जैन में स्थापित की गई है, ठीक है। और अभी हाल ही में रत्नेश पांडे ने उत्तराखंड के केदारकंठ पर्वत की चढ़ाई चढ़कर साढ़े बारह हजार फीट की ऊंचाई पर तिरंगा लहराया है। इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो सतना डिस्ट्रिक्ट से है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अभी हाल ही में रत्नेश पांडे जो कि सतना डिस्ट्रिक्ट से हैं, इन्होंने उत्तराखंड के केदारकंठ पर्वत की चढ़ाई चढ़कर साढ़े बारह हजार फीट की ऊंचाई पर तिरंगा फहराया है। और अभी हाल ही में भारत के पहले हिंद केसरी रामचंद्र पहलवान का पंचानवे साल की उम्र में निधन हो गया है। इनका संबंध किस जिले से है? तो इनका संबंध बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट से है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड ने मध्य प्रदेश में क्रूज पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये ए डब्ल्यू ए आई और गुजरात सरकार के साथ। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो देखिए गुजरात सरकार और हमारी एमपी गवर्नमेंट ने Indian waterways authority of India के साथ एक समझौता किया है। और इस समझौते के तहत हमारे मध्य प्रदेश में ओमकारेश्वर में जो एकात्म धाम है, जिसे हम वननेस, स्टेच्यू ऑफ वननेस भी कहते हैं, वहाँ से लेकर गुजरात के केवड़िया में स्टेच्यू ऑफ सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का जो स्टेच्यू है, स्टेच्यू ऑफ यूनिटी, ठीक है, स्टेच्यू ऑफ यूनिटी और स्टेच्यू ऑफ वननेस, यहाँ तक एक क्रूज चलेगा, ठीक है। इससे हमारे मध्य प्रदेश पर्यटन को बढ़ावा भी मिलेगा और गुजरात पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। देखिए अभी हाल ही में लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में मध्य प्रदेश की छह सीटों पर कुल कितने प्रतिशत वोटिंग हुई है? तो ये मात्र अंठावन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत वोटिंग हुई है, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया था ऑप्शन नंबर सी। तो दूसरा चरण कब आया? ये 26 अप्रैल को हुआ था। और पहला चरण कब हुआ था? तो ये 19 अप्रैल को हुआ था, ठीक है। और पहले चरण की छः लोकसभा सीटों पर हमारे मध्य प्रदेश में कितने प्रतिशत वोटिंग हुई थी? तो ये छियासठ दशमलव छः एक प्रतिशत वोटिंग हुई थी। दूसरे चरण में अंठावन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत वोटिंग हुई है और ये भी छः लोकसभा सीटों पर चुनाव हुए थे। हाल ही में मुंबई में आयोजित सत्रहवीं मिनी नेशनल हैंडबॉल चैंपियनशिप 2024 में मध्य प्रदेश ने किस राज्य को हराकर स्वर्ण पदक जीता है? तो मणिपुर को हराकर। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। यानी मणिपुर ने सिल्वर मेडल जीता है, राजस्थान ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है और हमारे मध्य प्रदेश ने गोल्ड मेडल जीता है। तो हाल ही में भोपाल के युवा एथलीट एकता डे ने दुबई में 21वीं एशियन जूनियर एथलेटिक्स में 5000 मीटर दौड़ में कौन सा पदक जीता है? तो ये रजत पदक जीता है, ठीक है। 3000 मीटर में स्वर्ण पदक जीता है और 5000 मीटर में रजत पदक जीता है, ठीक है। दो दो पदक जीत चुकी है एकता डे। और देखिए इसके अलावा दो नाम और याद रखिएगा, एक तो विनोद सिंह का नाम, ठीक है। विनोद सिंह ने 5000 मीटर में सिल्वर मेडल जीता है। विकास बिंद का नाम भी याद रखिएगा, ठीक है। ये भी हमारे मध्य प्रदेश एकेडमी के खिलाड़ी हैं, तो इन्होंने 3000 मीटर में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। देखिए अभी हाल ही में ग्वालियर खंडपीठ का प्रशासनिक जज किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है जस्टिस विवेक रुसिया को। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अभी हाल ही में ग्वालियर खंडपीठ का जो प्रशासनिक जज है ये जस्टिस विवेक रुसिया को नियुक्त किया गया है। जस्टिस विवेक रुसिया जो है ये इंदौर खंडपीठ में है, तो इनको अभी हाल ही में ग्वालियर खंडपीठ का प्रशासनिक जज नियुक्त किया गया है, ठीक है। देखिए बात करें हमारे मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की, तो हमारे मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की स्थापना कब की गई थी? ये 1956 में की गई थी, ठीक है। कहाँ पर? जबलपुर में की गई थी, ठीक है। और इसकी दो खंडपीठें हैं, कहाँ कहाँ पर? एक तो ग्वालियर में है और एक इंदौर में है। इनकी स्थापना कब की गई थी? तो ये 1968 में इनकी स्थापना की गई थी दोनों खंडपीठों की, ठीक है। हमारे मध्य प्रदेश में दो खंडपीठें हैं, एक ग्वालियर में है, एक इंदौर में है। और इन दोनों खंडपीठों की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ अड़सठ में की गई थी। तो ये हमारे मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? मोहम्मद हिदायतुल्ला जी थे। और अभी हमारे मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो ये रवि विजय कुमार मलिमत है, ठीक है। अभी हमारे मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? रवि विजय कुमार मलिमत है। और पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? मोहम्मद हिदायतुल्ला जी थे। ये हमारे भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में हाई कोर्ट है? तो ये 214 में है, ठीक है। ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। हमारे भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में हाई कोर्ट का उल्लेख किया गया है? 214 में। और जिला न्यायालय का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? 233 में किया गया है, ठीक है। तो जिला न्यायालय का 233 में और राज्य हाईकोर्ट का 214 में। और जस्टिस सत्येंद्र सिंह जी की बात करें तो देखिए जस्टिस सत्येंद्र सिंह जी को अभी हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश का लोकायुक्त नियुक्त किया गया है। ये हमारे मध्य प्रदेश के कौन से नंबर के लोकायुक्त होंगे? आठवें नंबर के लोकायुक्त होंगे, ठीक है। हाल ही में हमारे मध्य प्रदेश का लोकायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? जस्टिस सत्येंद्र सिंह को। इसके पहले कौन थे लोकायुक्त हमारे मध्य प्रदेश के? ये एन के सिंह थे, ठीक है। एन के सिंह सातवें थे और आठवें कौन बने हैं? जस्टिस सत्येंद्र सिंह। और पहले लोकायुक्त कौन थे हमारे मध्य प्रदेश के? ये पीवी दीक्षित थे, ठीक है। पीवी दीक्षित थे प्रथम लोकायुक्त हमारे मध्य प्रदेश के। जस्टिस अनिरुद्ध बोस की बात करें तो देखिए जस्टिस अनिरुद्ध बोस को अभी हाल ही में इसकी राष्ट्रीय न्यायिक एकेडमी का डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। पर एक चीज याद रखिएगा, देखिए राष्ट्रीय न्यायिक एकेडमी कहाँ पर है, यानी नेशनल जुडिशियल एकेडमी कहाँ पर है? ये भोपाल में है, ठीक है। नेशनल जुडिशियल एकेडमी कहाँ पर है? भोपाल में है। और स्टेट जुडिशियल एकेडमी कहाँ पर है? तो ये जबलपुर में है, ठीक है। राष्ट्रीय न्यायिक एकेडमी कहाँ पर है? ये भोपाल डिस्ट्रिक्ट में है। और जो स्टेट जुडिशियल एकेडमी है, यानी राज्य न्यायिक एकेडमी है हमारे मध्य प्रदेश की, ये जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में है। और राष्ट्रीय न्यायिक एकेडमी का अभी हाल ही में डायरेक्टर किसे नियुक्त किया गया है? तो ये जस्टिस अनिरुद्ध बोस को, ठीक है? जस्टिस अनिरुद्ध बोस को अभी हाल ही में राष्ट्रीय न्यायिक एकेडमी भोपाल का डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। और इसके चेयरमैन कौन होते हैं? तो ये सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होते हैं। और सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है अभी? तो ये है डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है? पचासवें मुख्य न्यायाधीश है हमारे सुप्रीम कोर्ट के डी वाई चंद्रचूड़, तो इनका नाम भी याद रखिएगा। राष्ट्रीय न्यायिक एकेडमी की स्थापना कब हुई थी? तो ये उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, ठीक है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जो राष्ट्रीय न्यायिक एकेडमी है भोपाल में, यहाँ पर 20 से ज़्यादा देशों के जजों को ट्रेनिंग मिलती है राष्ट्रीय न्यायिक एकेडमी में। और यहाँ पर अभी हाल ही में डायरेक्टर जस्टिस अनिरुद्ध बोस बने हैं। उसने हमारा देखिए अभी हाल ही में जयपुर में आयोजित सौंदर्य प्रतियोगिता में मिस इंडिया इंदौर 2024 का खिताब किसने जीता है? ये जीता है मीनाक्षी गुलवानी ने। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है? ये है मीनाक्षी गुलवानी। इन्होंने अभी हाल ही में जयपुर में आयोजित सौंदर्य प्रतियोगिता में मिस इंडिया इंदौर 2024 का खिताब जीता है। और देखिए बात करें हम यहाँ पर जोया मिर्जा की, तो Zoya Mirza queen of the India रह चुकी है और ये भी इंदौर से है, ठीक है। और ये मिस क्वीन ऑफ इंडिया कब बनी थी? 2017 में बनी थी, ठीक है। तो जोया मिर्जा जो है मिस क्वीन ऑफ इंडिया रह चुकी है 2017 में और ये भी इंदौर से है। तमन्ना कुरैशी की बात करें तो देखिए तमन्ना कुरैशी जो है मिसेस मध्य प्रदेश रही है 2022 में, ठीक है। और ये कहाँ से है? ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से है। वर्षा डोंगरे की बात करें तो ये मुखबादिर है और मिस इंडिया 2021 रही है वर्षा डोंगरे, ठीक है। तो वर्षा डोंगरे जो है वो भी इंदौर से है और ये मिस इंडिया 2021 रही है, ठीक है। मिस इंडिया 2021 रही है, मुखबादिर है वर्षा डोंगरे और ये कहाँ से है? इंदौर से है। और देखिए ये है हमारा Telegram channel target civil services, तो इस पर आज 20 क्वेश्चन के क्विज होंगे एमपी करंट अफेयर से रिलेटेड। और आपको जो मध्यप्रदेश करंट अफेयर की अप्रैल की पीडीएफ है वो भी टेलीग्राम पर मिल जाएगी, ठीक है। मंथली पीडीएफ जो है तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। Telegram Channel के लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों आज के लिए इतना ही। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.